Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter 521 से 530। इस विस्फोट की शक्ति को सहते हुए आसपास के सभी कृषकों के चेहरे पर तनावपूर्ण अभिव्यक्तियां प्रकट हुईं। कई लोगों को अचानक महसूस हुआ कि सांस लेना भी मुश्किल हो गया है, जैसे कि उनकी छाती के ऊपर कोई पहाड़ दबा दिया गया हो, जिससे घुटने नरम हो गए हों और उन्हें जमीन पर गिरने के लिए मजबूर किया गया हो। केवल ओल्ड डेमन ने उपहास किया। उसकी आंखों में प्रशंसात्मक रोशनी चमक रही थी और उसके चेहरे पर एक दुष्ट मुस्कान दिखाई दे रही थी। यह हिंसात्मक और दुष्ट वातावरण उसे बहुत अच्छा लग रहा था। तितर बितर हो जाओ, काली गैस से दूर हटो। यह कैसे संभव है? यह छोटा भगवान इतनी शक्तिशाली शक्ति का उपयोग कैसे कर सकता है? क्या मैं सपना देख रहा हूं? यांग झाओ के परिसर में खेती करने वाले चिल्लाने लगे। उनके चेहरे अविश्वास और भय से भर गए। घुमावदार काली क्यूई द्वारा संक्षारित होने से बचने के लिए बेतरतीब ढंग से इधर उधर बिखर गए। शक्ति के इस अचानक विस्फोट के बाद, जिसने काली क्यूई को नीचे पूरे यार्ड में फैला दिया, काले ड्रैगन ने अपना खूनी मुंह खोला और उग्र रूप से सांस लेना शुरू कर दिया, जिससे एक काला भंवर पैदा हुआ जिसने यांग झाओ और उसके संरक्षक रक्त योद्धा को अपनी ओर खींचने की कोशिश की। इस महान सक्शन का सामना करते हुए यांग झाओ कोई सार्थक प्रतिरोध करने में असमर्थ था। यदि उसके पास रक्त योद्धा नहीं होता तो वह पहले ही काले ड्रैगन के पंजे में फंस गया होता और उसकी हड्डियां कुचल दी गई होती। पहली बार यांग झाओ को एहसास हुआ कि उनके और उनके नौवें भाई के बीच ताकत का अंतर कितना बड़ा था। यह बस स्वर्ग और पृथ्वी के बीच का अंतर था और उसे डर था कि अपने शेष जीवन के लिए उसके लिए अपने नौवें भाई की गति को पकड़ना असंभव होगा। अपने सबसे छोटे भाई की छाया में अपना शेष जीवन व्यतीत करते हुए यांग झाओ को अचानक उदास महसूस हुआ, जैसे कि विरोध करने के लिए संघर्ष करना, विरासत युद्ध और यहाँ तक कि पूरा यांग परिवार सभी अर्थहीन थे। दूसरा युवा भगवान यांग झाओ की असामान्य मनोदशा को देखते हुए और यह महसूस करते हुए कि उसकी मानसिक स्थिति खराब हो रही है, रक्त योद्धा चिल्लाया। अपने आप को दुष्ट क्यूई से प्रभावित न होने दें, रक्त योद्धा ने झट से याद दिलाया। अपने उदास मन से बाहर निकलते हुए यांग झाओ ठंडे पसीने से लथपथ हो गया। वह ऐसे व्यक्ति नहीं थे जो आसानी से हार स्वीकार कर लें। इस तरह के नकारात्मक विचारों और भावनाओं ने उस पर कब्जा कर लिया था। इसका कारण पूरी तरह से देवेश की अजीब शक्ति का प्रभाव था। रक्त योद्धा द्वारा जागृत होने के बाद यांग झाओ ने देवेश की शक्ति से मानसिक घुसपैठ का विरोध करने के लिए सावधानीपूर्वक अपने दिमाग की रक्षा की। यूजियान देवेश दहाड़ा। आकाश में ऊपर तांग यूजियान, जो यांग झाओ के अन्य रक्त योद्धा का सामना कर रही थी, आश्चर्यजनक रूप से शुद्ध और शक्तिशाली आध्यात्मिक ऊर्जा नाड़ी जारी करने से पहले अपने प्रतिद्वंद्वी पर हल्के से मुस्कुराई, जिसने न केवल बाद वाले को घेर लिया बल्कि नीचे युद्ध के मैदान को भी प्रभावित किया।
अमर स्वर्गारोहण सीमा नौवां चरण, रक्त योद्धा जो तांग यूजियान से लड़ रहा था, सदमे में चिल्लाया। आह, तुमने मुझे देख लिया, तांग यूजियान खुशी से हंसे, मैं अभी भी इसे कुछ समय के लिए छिपाना चाहता था। आखिर कैसे रक्त योद्धा ने तांग यूजियान को ऊपर से नीचे तक देखा, यह पुष्टि करने की कोशिश कर रहा था कि वह अभी भी वही व्यक्ति है जिसे वह जानता था। आप इतनी जल्दी अमर असेंशन सीमा नौवें चरण को तोड़ने में कैसे कामयाब हो गईं? रक्त योद्धा सभी भाई बहनों की तरह थे, वे सभी एक दूसरे की ताकत और प्रतिभा से बेहद परिचित थे। तांग यूजियान की योग्यता क्या थी, यह उसके प्रतिद्वंद्वी को स्वाभाविक रूप से समझ में आया और उसे इस बात का उचित अंदाजा था कि उसे अमर असेंशन सीमा नौवें चरण में प्रवेश करने में कितना समय लगेगा। लेकिन अब जब उसने अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा जारी कर दी थी तो उसे तुरंत एहसास हुआ कि तांग यूजियान वास्तव में पहले ही टूट चुकी थी। आपने ऐसा कैसे किया? उस आदमी ने उत्सुकता से पूछा। उसकी योग्यता और ताकत तांग यूजियान के समान थी, लेकिन अब उसने उससे आगे एक बड़ी छलांग लगाई थी। वह स्वाभाविक रूप से खुश और चिंतित था। खुशी है कि उसकी बहन ब्लड वॉरियर आगे निकल गई, लेकिन साथ ही उसे पीछे छूट जाने की चिंता भी है। नहीं बता रहा, टैंग यूजियान मधुरता से मुस्कुराई। उसके चंचल रवैये को देखकर आदमी ने धीरे से अपना सिर हिलाया और कड़वाहट से मुस्कुराया। यूजियान, ऐसा लगता है कि लिटिल लॉर्ड का अनुसरण करने से आपकी मानसिकता भी छोटी हो गई है। तुम इतने शरारती कभी नहीं हुआ करते थे। टैंग यूजियान की मुस्कुराती अभिव्यक्ति तुरंत डूब गई। उसकी आंखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। तुम्हारा क्या मतलब है? क्या आप यह कहना चाह रहे हैं कि मैं बूढ़ा हो गया हूं? आदमी का दिल अचानक पसीज गया, यह महसूस करते हुए कि उसने अनजाने में एक बड़ी वर्जना को छू लिया है। उसने घबराहट में जल्दी से अपने हाथ लहराए। यूजियान, तुम नहीं हो। मेरा मतलब है, मैंने कभी नहीं कहा। हम मैं तुम्हें ज्यादा शर्मिंदा नहीं करना चाहता था, लेकिन अब लगता है कि मुझे तुम्हें कड़ा सबक सिखाने की जरूरत है। तांग यूजियान ने झुंझलाहट में बड़बड़ाया, अब पीछे नहीं हटते हुए अपने प्रतिद्वंद्वी को हराने के लिए अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल किया, जिससे वह दर्द और दुख में रोने लगा। हालांकि उनके बीच केवल एक चरण का अंतर था, यह छोटा सा अंतर तांग यूजियान को अपने भाई ब्लड वॉरियर को पूरी तरह से दबाने की अनुमति देने के लिए पर्याप्त था। टैंग यूजियान अपनी लड़ाई लड़ते समय देवेश की सहायता के लिए सोल स्किल्स को लगातार जारी करने में सक्षम थी। टैंग यूजियान की सहायता से देवेश ने धीरे धीरे बढ़त हासिल कर ली। छोटे भगवान, मेरा अपराध क्षमा करें। रक्त योद्धा जो यांग झाओ की रक्षा कर रहा था, अचानक चिल्लाया, यांग झाओ को रिहा कर दिया और उसकी ट्रू क्यूई को जोर से धक्का दिया। देवेश की ओर नीला प्रकाश की एक बड़ी किरण भेजी। हाँ, इससे पहले कि किरण उस तक पहुंच पाती, देवेश ने अपना हाथ बढ़ाया और काली क्यूई की एक किरण को आने वाले हमले की ओर भेजा, उसे बीच में ही रोक दिया और उसे तितर बितर कर दिया। यंग फैमिली ब्लड वॉरियर की अभिव्यक्ति कुछ हद तक गंभीर हो गई। भले ही उसने अभी अपनी पूरी ताकत नहीं लगाई थी, फिर भी यह एक जबरदस्त हमला था, फिर भी देवेश ने वास्तव में इसे रोक दिया था। उपस्थित सभी लोग आश्चर्यचकित थे। वे सभी आश्चर्यचकित थे कि इस समय देवेश कितना शक्तिशाली था। इसके विपरीत यद्यपि उसके शैतान परिवर्तन ने उसके रक्तबल और शक्ति में भारी वृद्धि की थी, देवेश की भौह पर भी गहरी झुर्रियां पड़ गईं।
इस आमने सामने की टक्कर से उन्हें एहसास हुआ कि इस प्रतिद्वंद्वी को हराना उनके लिए असंभव था। यांग फैमिली ब्लड वॉरियर का शीर्षक सिर्फ दिखावे के लिए नहीं था। यहाँ तक कि उसकी वर्तमान स्थिति में भी और तांग यूजियान की आत्मा कौशल की सहायता से अपने सामने इस गुरु को दबाना अभी भी उसकी क्षमताओं से परे हैं। वास्तव में यदि रक्त योद्धा को यांग झाओ की रक्षा करने की आवश्यकता नहीं होती तो देवेश ने अनुमान लगाया कि वह पहले ही हार गया होता। फिलहाल वह रक्त योद्धा का प्रतिद्वंद्वी बनने के योग्य नहीं था। उसके विचार तेजी से घूमते हुए देवेश ने ठंडी फुंकारने से पहले एक दर्जन अलग अलग परिदृश्यों पर विचार किया। काले ड्रैगन और सभी बिखरे हुए इविल क्यूई को याद करते हुए खुद को एक मोटे सुरक्षात्मक कोट में ढक लिया। उसकी कलाई को पलटते हुए प्रकाश की चमक में उसकी हथेली के ऊपर एक छोटी सी तलवार दिखाई दी। यह heaven grade top rank soul प्रकार की कलाकृति थी। इसे परिष्कृत करने के बाद से अब तक देवेश को ऐसा लग रहा था कि वह इसके साथ पूरी तरह से तालमेल नहीं बैठा पा रहा है, लेकिन इस समय जियांगचू और नान शेंग को मारने के लिए देवेश ने फैसला किया कि यह उसका सबसे अच्छा विकल्प था। सफलता या असफलता अगले हमले में तय होगी। यांग झाओ से बहुत पीछे देखते हुए देवेश की नजर जियांगचू और नान शेंग के नफरत से भरे चेहरों पर केंद्रित थी। मैंने तुमसे कहा था, चाहे आज कोई भी तुम्हें बचाने की कोशिश करे, तुम फिर भी मरोगे। सीधे खड़े होकर देवेश ने एक बड़ी दहाड़ लगाई और उसकी आंखों में एक अशुभ रोशनी चमक उठी। इन लाल आंखों से घूरते हुए जियांगचू और नान शेंग बुरी तरह कांपने लगे, अचानक बहुत घबरा गए। अवचेतन रूप से उन्होंने पीछे हटने या किसी ऐसे व्यक्ति को खोजने की कोशिश की जो उनकी रक्षा कर सके। दुर्भाग्य से जियांग और नान परिवारों के सभी स्वामी देवेश द्वारा यहाँ रास्ते में मारे गए थे। केवल दो peak immortal ascension boundary masters की स्थिति अज्ञात थी, क्योंकि उन्हें अभी भी यिंगजिउ के साथ अपनी लड़ाई से वापस लौटना था। एक पल के लिए घबराहट में इधर उधर देखने के बाद उन्हें पता चला कि यहाँ कोई नहीं है जिस पर वे भरोसा कर सकें। देवेश की ठंडी आंखों और जानलेवा आभा का सामना करते हुए वे दोनों संकट की भावना महसूस करने से खुद को नहीं रोक सके। देवेश का प्रदर्शन उनकी उम्मीद से कहीं बढ़कर था। उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि देवेश वास्तव में यांग झाओ के घर तक उनका पीछा करेगा और बेरहमी से उन्हें मार डालने पर जोर देगा, दूसरे यंग लॉर्ड को जरा भी मौका नहीं देगा। हम प्रथम श्रेणी परिवारों के वारिस हैं। देवेश, अगर तुमने हमें मारने की हिम्मत की तो तुम्हें पछताना पड़ेगा। नान शेंग भयभीत था और उन्मादी ढंग से चिल्लाने से खुद को नहीं रोक सका। हालांकि देवेश ने बस अपना सिर हिलाया और दृढ़ता से कहा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप प्रथम श्रेणी परिवार के उत्तराधिकारी हैं। यदि यह आमने सामने की लड़ाई होती और आपने मेरे लोगों को घायल कर दिया होता तो मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं होता, लेकिन चूंकि आपने मेरी पीठ पीछे जाकर उनके खिलाफ साजिश रचने का साहस किया तो आपको इसकी कीमत चुकानी होगी। इतना कहकर देवेश ने अचानक अपनी आंखें बंद कर लीं। झिंग! उसके हाथ में छोटी तलवार से एक गूंजती आवाज आ रही थी, मानो कोई उस पर वार कर रहा हो।
देवेश के चेहरे से भी एक विचित्र आभा फैलने लगी। उसे रोको। यांग झाओ ने स्थिति को तेजी से बिगड़ते देखा और तुरंत अपनी खुद की मिस्टीरियस ग्रेड कलाकृति बुलाई। यांग झाओ के हाथ में एक सुनहरी अंगूठी के आकार की कलाकृति दिखाई दी। यह पो जिन झील की लड़ाई में उनकी ट्रॉफी थी। यांग झाओ ने अपनी सच्ची क्यूई से सुनहरी अंगूठी को पागलों की तरह भरते हुए उसे बाहर निकाल दिया। जैसे ही वह आगे बढ़ी, वह पहले दो में विभाजित हो गई, फिर चार में, फिर आठ में। पलक झपकते ही भारी संख्या में सोने की अंगूठियां देवेश की ओर टूट पड़ी। काला अजगर तुरंत दहाड़ता हुआ आगे बढ़ा और देवेश को घेरने और उसकी रक्षा करने के लिए अपने विशाल शरीर का उपयोग किया। पागल तानाशाह रक्त कौशल किसी अज्ञात बिंदु पर तांग यूजियान भी आसमान से नीचे आई थी और अब उसने अपने नाजुक शरीर से एक आश्चर्यजनक शक्ति निकाली, खुद को देवेश के सामने खड़ा कर दिया। यांग झाओ का अनुसरण करने वाले दो रक्त योद्धा भी आगे बढ़े। तीन रक्त योद्धाओं ने एक अराजक हाथापाई में प्रवेश किया। दृश्य गड़बड़ था। केवल देवेश शांति का द्वीप बना हुआ था। चारों ओर लड़ाई का शोर और ऊर्जा के हिंसक उतार चढ़ाव उसे प्रभावित करने में असमर्थ लग रहे थे क्योंकि वह चुपचाप खड़ा था। दीदा। अचानक उसकी आत्मा में उतार चढ़ाव आया और किसी अप्रत्याशित कारण से जब उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा छोटी तलवार के आकार की आत्मा की कलाकृति में प्रवाहित हुई तो दोनों प्रतिध्वनि की एक अभूतपूर्व स्थिति में पहुंच गए। उस क्षण देवेश को ऐसा लगा मानो उसकी आत्मा उस छोटी सी तलवार में समाहित हो गई हो। शिव। देवेश की हथेली के ऊपर से ऐसी गति से निकली जो नग्न आंखों के लिए अदृश्य थी और जिसे दिव्य ज्ञान से पहचानना असंभव था। जैसे ही उसकी चेतना छोटी तलवार में विलीन हो गई, देवेश ने तांग यूजियान को अपने पागल तानाशाह रक्त कौशल का उपयोग करते हुए अन्य दो अमर असेंशन सीमा आठवें चरण के रक्त योद्धाओं के साथ लड़ने के लिए देखा। उसके लंबे चमकदार बालों से सुगंधित पसीना टपक रहा था। उन्होंने यांग झाओ की मिस्टीरियस ग्रेड कलाकृति के साथ अपने काले ड्रैगन के टकराव को भी देखा, जिससे काली क्यूई की हिंसक लहरें इधर उधर गिर रही थीं। उसने देखा कि दर्शकों की भीड़ स्तब्ध भावों के साथ मुंह खोले खड़ी थी। उसने क्यू ही मेन की खूबसूरत चिंता भरी आंखों में अपनी छवि देखी। उसने कुछ हजार मीटर दूर एक चाय के घर में यांग वेई और लियू किंग याओ को खुली खिड़की से बाहर घूरते हुए देखा। इस समय देवेश को ऐसा लग रहा था जैसे पूरी दुनिया धीमी हो गई है और उसकी सोच पहले की तुलना में दस गुना अधिक स्पष्ट हो गई है। वह अपने आसपास के इन असंख्य दृश्यों को एक पल में ग्रहण करने में सक्षम हो गई है। उसके हृदय की गहराई से एक गहन और रहस्यमय भावना उठी, एक ऐसी अनुभूति जिसे उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। इस अनुभूति में नहाकर देवेश को अपने हृदय और आत्मा की अभूतपूर्व उदात्तता का अनुभव हुआ। हाँ, उसके मन में बंधनों की एक परत टूटती हुई दिख रही थी, जिससे देवेश को आजादी का एक ऊंचा एहसास हुआ, जैसे वह एक मछली हो जो समुद्र से छलांग लगाकर आकाश में उड़ने लगी हो। छोटी तलवार सोल आर्टिफैक्ट की गति भी काफी बढ़ गई। आसमान में ऊपर काले बादल अचानक इकट्ठा होने लगे, जिन्होंने पूरे वोर सिटी को कवर कर लिया और जैसे जैसे वे घने होते गए, दबाव बढ़ता गया। भले ही देवेश ने खुद को इस अजीब मानसिक क्षेत्र में पूरी तरह से डुबो दिया था, फिर भी उसने अपने लक्ष्य नान शेंग का ध्यान कभी नहीं खोया।
जैसे कि उसे एहसास हुआ कि क्या होने वाला है, नान शेंग तुरंत घबरा गया और आतंक में चिल्लाया, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। वह यांग झाओ से मदद मांग रहा था। यांग झाओ ने उसे सुना, लेकिन दुर्भाग्य से वह कुछ नहीं कर सका। देवेश को दबाने के लिए उसने अपने पास मौजूद हर योजना, तकनीक और उपकरण का इस्तेमाल किया था, लेकिन सबसे अच्छा जो वह कर सकता था वह ब्लैक ड्रैगन की कुछ रक्षा को तोड़ना था और देवेश के पास जाने में भी असमर्थ था। नान शेंग की मदद करने के लिए उसके पास कोई अतिरिक्त ऊर्जा कैसे हो सकती है? भले ही उसके पास अतिरिक्त ताकत थी, फिर भी उसके पास प्रतिक्रिया देने के लिए पर्याप्त समय नहीं था। अगले ही पल, जैसे कि उसे किसी बड़े अदृश्य हाथ ने पकड़ लिया हो, नान शेंग ने दिल दहला देने वाली चीख निकाली। जियांग चू, जो पास ही खड़ा था, भयभीत होकर नान शेंग की ओर मुड़ा। उसका पूरा शरीर अनियंत्रित रूप से कांप रहा था। अपनी आंखों के सामने उसने अपने बड़े भाई की जीवन शक्ति को तेजी से खत्म होते देखा। शिव नान शेंग के सिर से प्रकाश की एक चमक निकली और देवेश के हाथ में लौटकर एक छोटी तलवार के आकार में बदल गई। नान शेंग जमीन पर गिर गया। उसकी आंखें अभी भी खुली थीं और शून्य में घूर रही थीं, उनमें से रोशनी गायब हो गई थी। यह देखकर मौके पर मौजूद सभी लोगों के होश उड़ गए। कुछ उच्च स्तरीय अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स के अलावा किसी ने नहीं देखा कि छोटी तलवार ने कब हमला किया। यहां तक कि जो लोग इतने मजबूत थे कि उन्होंने घटनाओं के अनुक्रम को देखा था, उनकी भौहें सिकुड़ गईं। वे गुप्त रूप से डर गए, सोच रहे थे कि क्या वे देवेश की आत्मा प्रकार की कलाकृतियों से इस तरह के हमले का सामना करने में सक्षम होंगे। सामान्य कलाकृतियों के विपरीत आत्मा की कलाकृतियां स्वाभाविक रूप से आध्यात्मिक ऊर्जा द्वारा संचालित होती थीं और केवल किसी की आत्मा और ज्ञान सागर को नुकसान पहुंचाती थीं। वह जो शक्ति प्रदर्शित कर सकता था वह सीधे उसके मालिक की आध्यात्मिक ऊर्जा की ताकत से जुड़ी थी। आत्मा जितनी मजबूत होगी, ऐसी कलाकृति उतनी ही बड़ी भूमिका निभा सकती है, और इसके विपरीत। हालांकि यह छोटी तलवार हेवन ग्रेड टॉप रैंक की कलाकृति थी, निम्न ग्रेड की नहीं, इसे संचालित करने के लिए अत्यंत अत्याचारी दैवीय भावना के बिना यह अधिक ताकत प्रदर्शित नहीं कर सकी। ऐसा झटका देखने के बाद दो रक्त योद्धा जो तांग यूजियान के साथ कठिन संघर्ष कर रहे थे, पीछे हटने और यांग झाओ की रक्षा करने में संकोच नहीं किया। देवेश द्वारा दिखाए गए इस मारक प्रहार से वे डर गए थे। यदि वह इसका उपयोग दूसरे यंग लॉर्ड से निपटने के लिए करता तो उनके लिए इसे संभालना मुश्किल हो जाता। टैंग यूजियान ने उनका पीछा नहीं किया, बल्कि बस एक लंबी सांस छोड़ी और देवेश की रक्षा के लिए पीछे गिर गया। काला ड्रैगन भी देवेश के सिर के ऊपर अपनी जगह पर लौट आया। उसका सौ मीटर लंबा शरीर हवा में घूम रहा था। उसका विशाल सिर और लाल रंग की आंखें भीड़ में जियांगचू की ओर घूर रही थीं क्योंकि वह लगातार एक अशुभ दबाव छोड़ रहा था। जब नान शेंग की अचानक मृत्यु हो गई तो जियांगचू निराशा में पड़ गया। उसे एहसास हुआ कि देवेश वास्तव में यांग झाओ के संरक्षण में भी उसे मारने की क्षमता रखता है। उसके दिल में एक ऐसा डर भर गया जो उसने पहले कभी अनुभव नहीं किया था और उसने झटके से अपना सिर देवेश की ओर घुमाया, यह सोचते हुए कि क्या जो अगली सांस वह लेगा वह उसकी आखिरी सांस होगी। सुरक्षा के लिए किसी पर भरोसा करने की चाहत में उसने जल्दी से चारों ओर नजर डाली और पाया कि जहां वह खड़ा था वहां से हर कोई पीछे हट गया था। उनके चेहरे डर से भरे हुए थे। इनमें से कई लोग जियांगचू और नान शेंग के साथ भाई बहन की तरह खुशी से बात करते थे, उनके उज्जवल भविष्य के बारे में चर्चा करते हुए शराब पीते थे और मौजमस्ती करते थे।
हालाँकि अब वे सभी जियांगचू से सांप की तरह बचते थे, डरते थे कि कहीं देवेश की वजह से वे उसके क्रोध में न फंस जाएँ। जो व्यक्ति पानी पीता है, वह बेहतर जानता है कि पानी गर्म है या ठंडा, आत्मजागरूकता केवल भीतर से आ सकती है। जियांगचू को अचानक थोड़ा निराश और कड़वा महसूस हुआ। वह अपने आसपास के लोगों को निंदनीय ढंग से घूरने से खुद को रोक नहीं पा रहा था, अपने इन पूर्व दोस्तों पर व्यंग्य कर रहा था जो अब उससे खुद को दूर करने की पूरी कोशिश कर रहे थे। दूसरी ओर देवेश वहीं खड़ा था जहाँ वह था। धीरे धीरे अपनी पलकें झपकाते हुए उसने अपने हाथ में छोटी तलवार पकड़ ली। उसकी भौहें सिकुड़ गईं क्योंकि उसकी ट्रू क्यों घूम रही थी और उतार चढ़ाव हो रही थी। हम लांग लांग। गड़गड़ाहट की आवाज पूरे आकाश में गूंज उठी, जैसे एक विशाल ड्रम की थाप स्वर्ग और पृथ्वी को हिला रही हो, जिससे सभी के कान बजने लगे और उनके दिल धड़कने लगे। जैसे जैसे हवा तेज होती गई, काले बादल जो अब पूरे वोर सिटी पर छाए हुए थे और अधिक घने होते गए, धीरे धीरे पूरे शहर को प्रकाश के निशान के बिना गहरे अंधेरे में डुबो दिया। अचानक अंधेरे की इस चादर में ढक जाने के कारण किसी को नहीं पता था कि क्या हो रहा है। घटनास्थल पर मौजूद सभी कृषक एक दूसरे से कानाफूसी कर रहे थे और वे अंधेरे आकाश की ओर देख रहे थे। चिंता और भय धीरे धीरे उनके दिलों में घर कर रहा था। दूर तक तैरते हुए मेंग वुया, जिसने अपनी बाहें अपनी पीठ के पीछे मोड़ रखी थीं, ध्यान से इस अचानक बदलाव को देखा। उसकी आँखों के सामने एक तेज रोशनी चमक रही थी और वह स्थिर देवेश को देख रहा था। उसके चेहरे पर प्रत्याशा की झलक दिखाई दे रही थी। मास्टर, मास्टर, जिया निंग चांग ने पुकारा जब वह किसी अज्ञात बिंदु पर हवेली से बाहर भागकर उसकी ओर उड़ी। मेंग वुया ने उसकी ओर देखा और धीरे से अपनी उंगली अपने होठों पर उठाई और उसे खुद को शांत करने का संकेत दिया। जिया निंग चांग शर्मिंदगी से अपनी गर्दन सिकोड़ने से नहीं रोक सकी और धीरे से पूछा, मास्टर, जूनियर ब्रदर को क्या हो रहा है? मुझे नहीं पता। यह शैतान की प्रथाओं जैसा दिखता है, लेकिन उसकी चेतना अभी भी पूरी तरह बरकरार है। मुझे सचमुच समझ नहीं आ रहा कि उस छोटे बच्चे के साथ क्या हो रहा है। उसे दूसरों को चिंता में डालना बहुत पसंद है। मेंग वुया उदास स्वर में बुदबुदाया। जब से वह वोर सिटी में आया था, उसे कई बार देवेश की मदद करने के लिए नियुक्त किया गया था। हालाँकि वह देवेश से कहता रहा कि वह विरासत युद्ध में किसी भी तरह से हस्तक्षेप नहीं करेगा, लेकिन जब देवेश को कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ा तो उसके पास वास्तव में हस्तक्षेप करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। तो क्या अभी उसके साथ कुछ गड़बड़ है? जैसे ही उसने उत्सुकता से पूछा, जिया निंग चांग की खूबसूरत आँखें चिंता से भर गईं। वह ठीक होना चाहिए, मेंग वुया ने धीरे से अपना सिर हिलाया। उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी गहरी हो गई। न केवल वह ठीक है, उसकी वर्तमान उपस्थिति को देखते हुए ऐसा लगता है जैसे वह सफलता हासिल करने वाला है। तोरो जिया निंग चांग ने कहा। उसके नाजुक हाथ उसके छोटे से मुंह को ढक रहे थे। आकाश में काले बादलों की मोटी परत को देखते हुए और उनके भीतर एक विनाशकारी शक्ति को संघनित होते हुए महसूस करते हुए वह खुद को हल्का सा शांत होने से नहीं रोक सकी। अचानक उसे एहसास हुआ कि क्या हो रहा है। मास्टर, क्या आप यह कहना चाहते हैं कि यह घटना किसके कारण हुई थी? जूनियर ब्रदर की सफलता।
यह होना चाहिए, ईमानदारी से कहें तो मेंग वू या भी काफी हैरान थी। उन्होंने न तो किसी कृषक को अमर स्वर्गारोहण सीमा को तोड़ते समय इतनी बड़ी गड़बड़ी पैदा करते हुए देखा और न ही सुना था। ऊपर काले बादलों में विश्व ऊर्जा का एकत्रीकरण निश्चित रूप से कुछ ऐसा नहीं था जिसे एक साधारण अमर असेंशन बाउंड्री कल्टीवेटर संभाल सकता था। यहाँ तक कि मेंग वू या को भी अपनी वर्तमान स्थिति में यकीन नहीं था कि वह इसका सामना कर पाएगा। ऐसा बपतिस्मा क्या जूनियर भाई इसे सहन कर पाएगा? जियानिंग चांग ने उत्सुकता से पूछा। हर बार जब कोई कृषक किसी महान क्षेत्र से होकर गुजरता है तो वे अपने आसपास के वातावरण में कुछ बदलाव लाएंगे, जिससे पास की विश्व ऊर्जा उनके शरीर को बपतिस्मा देने के लिए आकर्षित होगी। इस बपतिस्मा के दौरान एक साधक खुद को मजबूत करने के लिए इस विश्व ऊर्जा को तेजी से अवशोषित कर सकता है, लेकिन प्रत्येक साधक की योग्यता और काया अलग अलग होती है, इसलिए इस प्रक्रिया से उन्हें जो लाभ मिल सकता है वह बहुत भिन्न होगा। किसी की योग्यता जितनी बेहतर होगी और उसका शरीर उतना ही मजबूत होगा और वह उतना ही अधिक लाभ प्राप्त कर सकता है। जब जिया निंग चांग ने अमर असेंशन सीमा को तोड़ दिया तो उसने भी इस घटना का अनुभव किया, लेकिन विश्व ऊर्जा की वह मात्रा जो वह अपनी ओर खींचने में कामयाब रही, वह अब एकत्रित होने वाली ऊर्जा के दसवें हिस्से से भी कम थी। इस घटना को अब बपतिस्मा नहीं बल्कि एक आपदा कहा जा सकता है। यह उसके भाग्य पर निर्भर होगा। मेंग वू या ने तुरंत कहा। उसके माथे पर एक मोटी चिंता भी उभर रही थी। उसका प्रिय प्रशिक्षु उस छोटे से कमीने से काफी जुड़ा हुआ था, इसलिए यदि उसे किसी भी प्रकार की दुर्घटना का सामना करना पड़ता तो उसका प्रिय प्रशिक्षु निश्चित रूप से टूट जाता। इसके अलावा वह भी इस छोटे बच्चे से कुछ हद तक प्यार करता था और महसूस करता था कि इतनी कम उम्र में ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थिति में मरना उसके लिए शर्म की बात होगी। यह लड़का वह निश्चित रूप से इस दुनिया के बंधनों को तोड़कर एक उच्च लोक में चढ़ने में सक्षम है। मेंग वू या को यह देखने में काफी दिलचस्पी थी कि वह कितनी दूर तक जा सकता है। वह इतने कठिन क्षण में अचानक सफलता पाने की कोशिश कैसे कर सकता है? जिया निंग चांग ने अपनी आंखों में आंसू भरते हुए कहा। देवेश अभी भी युद्ध के मैदान में था, फिर भी अब उसे इस विश्व ऊर्जा बपतिस्मा के बारे में भी चिंता करनी थी। यदि उसे किसी भी तरह से परेशान किया गया तो परिणाम बिल्कुल अकल्पनीय होंगे। संभवतः लड़ाई के दौरान उसे किसी प्रकार का अचानक ज्ञान प्राप्त हुआ, मेंग वू या ने आह भरी। इस प्रकार का अवसर कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसे खोजा या नियंत्रित किया जा सके। किसी प्रकार की विकराल बाधा पर विजय पाकर देवेश ने एक प्रकार की उच्चक्ति प्राप्त कर ली थी। इस प्रकार का अचानक आशीर्वाद कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसे दबाया जा सके। प्रवाह के साथ चलना ही एकमात्र विकल्प था। एक पल के लिए रुकते हुए मेंग वू या ने शांति से कहा, निश्चिंत रहें, अगर स्थिति वास्तव में खतरनाक हो जाती है तो यह बूढ़ा मास्टर चुपचाप नहीं बैठेगा। एन जिया निंग चांग ने हल्के से सिर हिलाया। उसकी क्रिस्टल स्पष्ट आंखें उस ओर देख रही थीं जहां देवेश खड़ा था। हालांकि वोर सिटी से सूरज गायब हो गया था और अंधेरा हो गया था, फिर भी मजबूत खेती वाले लोग देख पा रहे थे कि क्या हो रहा था। यह देखते ही यांग झाओ को अचानक एहसास हुआ कि क्या हो रहा है। उसने कुछ अजीब तरह से देवेश की ओर देखा और चिल्लाया, नौवे भाई, क्या आप यहीं अभी सेंध लगाने की सोच रहे हैं?
देवेश ने उसकी ओर देखा, एक गहरी सांस ली और दृढ़ता से सिर हिलाया। तांग यू जियान भी इस अचानक हुए घटनाक्रम से काफी हैरान थी और थोड़ा असहज महसूस करने से खुद को नहीं रोक सकी। यांग झाओ ने कड़वी मुस्कान के साथ अपनी मुट्ठियों को कसकर भींचते हुए और अपने दांत पीसते हुए व्यंग्यपूर्वक हंसते हुए कहा, क्या आपको लगता है कि दूसरा भाई आपको शांति से यहाँ से गुजरने देगा? मैं नहीं, देवेश ने अपना सिर हिलाया। अगर दूसरा भाई मुझे रोकने की कोशिश करना चाहता है तो कोशिश करने के लिए आपका स्वागत है, जब तक आप परिणाम भुगत सकते हैं। यांग झाओ की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई, उसकी आंखें धीरे धीरे भय और झिझक से भर गईं। वह तुरंत यह निर्णय नहीं कर सका कि देवेश से यहां युद्ध करे या नहीं। दो रक्त योद्धाओं के साथ होने पर भी यांग झाओ देवेश को नान शेंग को मारने से नहीं रोक सका। इस समय देवेश के पास पहले से ही इतनी भयानक ताकत थी। एक बार जब उसे अमर स्वर्गारोहण सीमा को तोड़ने की अनुमति मिल गई तो वह और भी अधिक शक्तिशाली हो जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो वह शायद कभी भी उसे पकड़ नहीं पाएगा। अभी एक अनोखा अवसर था। यदि उसने इसे जब्त नहीं किया तो यांग झाओ को ऐसा लगा जैसे उसे जीवन भर इसका पछतावा रहेगा। हम लांग लांग। उबाऊ गड़गड़ाहट की आवाज फिर से गूंज उठी, जिससे देवेश की अभिव्यक्ति कुछ तनावपूर्ण हो गई। उसके सिर के ऊपर घुमड़ते हुए काले बादल धीरे धीरे घूम रहे थे और एक बड़े भंवर में बदल गए। इसी की तर्ज पर देवेश के शरीर से एक अजेय सक्शन निकला और आसपास की विश्व ऊर्जा को निगलने लगा। रोष, पागलपन, क्रूरता, खून की प्यास, जानलेवा इरादे, ये सभी दुर्भावनापूर्ण आभा देवेश की स्थिति से बाहर निकली, जिसने पूरे वोर सिटी को ढक दिया और इसे एक नारकीय दुर्ग में बदल दिया। वोर सिटी के हजारों लोगों में से साठ प्रतिशत से अधिक लोगों को अचानक महसूस हुआ कि उनके दिल की धड़कनें तेज हो गई हैं। उनके विचारों में छिपे अंधेरे आवेग अचानक सामने आ गए क्योंकि उनके स्वभाव इन बुरी आभाओं से प्रभावित थे। एक क्षण बाद देवेश कई दसियों मीटर की ऊंचाई तक पहुंच गया और बिल्कुल स्थिर खड़ा हो गया। तेजी से घूमते काले बादलों का भंवर। अचानक केंद्रित अंधेरी ऊर्जा का एक झोंका देवेश की ओर आया। एक जोरदार चीख के साथ ही देवेश का शरीर मानो एक अथाह गड्ढा बन गया और पलक झपकते ही ऊर्जा के इस बोल्ट को पूरी तरह से सोख लिया। यांग झाओ का चेहरा सदमे से पीला पड़ गया। उसने यह अनुमान नहीं लगाया था कि देवेश विश्व ऊर्जा के इस समूह का इतनी आसानी से सामना कर पाएगा। उसकी आंखों में झिझक अचानक दृढ़ता में बदल गई। जियांग चू की चिंतित आवाज ने इस समय कहा, दूसरे युवा भगवान, यह अवसर केवल एक बार दिखाई देगा, इसे छोड़ा नहीं जा सकता। नान शेंग की मृत्यु उसके ठीक सामने हुई थी और उसे यकीन था कि वह जल्द ही उसके नक्शेकदम पर चलेगा। हालांकि इस समय देवेश को अप्रत्याशित रूप से एक गंभीर स्थिति में धकेल दिया गया था जहां से निकलने के अलावा उसके पास कोई विकल्प नहीं था। अचानक जीवित रहने की आशा की किरण देखकर उसने स्वाभाविक रूप से यांग झाओ को हमले का आदेश देने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए वह सब कुछ किया जो वह कर सकता था। जब तक देवेश की मृत्यु नहीं हुई, जियांग चू को पता था कि वह देरसबेर मर जाएगा। यांग परिवार के नौवें युवा भगवान अपने वचन के पक्के व्यक्ति थे। इसके अलावा जब देवेश यह सफलता हासिल कर रहा था तो उसके पास उससे निपटने के लिए अतिरिक्त ऊर्जा नहीं होगी। यह सब स्पष्ट रूप से महसूस करते हुए जियांग चू ने चिल्लाने में संकोच नहीं किया।
जब क्यू यी मेंग और अन्य लोगों को यांग झाओ की अभिव्यक्ति में बदलाव का एहसास हुआ तो उन्होंने अचानक घबराहट दिखाई। इसके अलावा देवेश से फैल रहे व्यापक दुर्भावनापूर्ण इरादे के प्रभाव में यांग झाओ की मानसिक स्थिति स्पष्ट रूप से कुछ अस्थिर हो गई थी, जिससे उनके लिए तर्कसंगत निर्णय लेना मुश्किल हो गया था। वह पहले ही सूक्ष्म रूप से प्रभावित हो चुका था। ये दोनों यांग परिवार के प्रत्यक्ष वंशज थे। एक दूसरा सबसे बड़ा था जबकि दूसरा सबसे छोटा था। फिर भी इस समय बाद वाले को एहसास हुआ कि उसकी उपलब्धियां उसके छोटे भाई की तुलना में बहुत कम थीं, जिससे अनिवार्य रूप से ईर्ष्या की कुछ भावनाएं पैदा हुई। इस नकारात्मक भावना को आसपास के वातावरण ने और भी बढ़ा दिया, जिससे यांग झाओ की आंखों का रंग लाल हो गया। दूसरे युवा भगवान, यदि आप उसे परेशान कर सकते हैं तो उसकी सफलता निश्चित रूप से विफल हो जाएगी, जियांग चू ने ठंडे स्वर में चिल्लाते हुए प्रहार किया, जबकि लोहा गर्म था। यांग झाओ ने अंततः अपना मन बना लिया और जोर से सिर हिलाया और अपना हाथ आकाश की ओर लहराते हुए निर्दयतापूर्वक आदेश दिया, किसी भी कीमत पर उसे रोको। यांग झाओ के पास मौजूद दोनों रक्त योद्धाओं ने व्यथित भाव दिखाते हुए मुंह बना लिया। जैसा कि उनमें से एक ने पहले कहा था, ब्लड वॉरियर हॉल के सभी लोग देवेश के बहुत आभारी थे। हालांकि इस समय यांग झाओ ने वास्तव में उन्हें देवेश को घुसने से रोकने का आदेश दिया था। एक पल में वे अनिश्चित हो गए कि क्या करें। देवेश अब बहुत ही नाजुक मोड़ पर था। यदि वह परेशान होता और इस पदोन्नति प्रक्रिया के दौरान वास्तव में असफल हो जाता तो उसकी मृत्यु संभव थी, उसका शरीर और आत्मा दोनों पूरी तरह से नष्ट हो जाते। भले ही परिणाम इतना चरम नहीं था, यह कम से कम ट्रू एलिमेंट बाउंड्री नौवें चरण में उसकी खेती को रोक देगा। दो रक्त योद्धा कैसे तैयार हो सकते थे? लेकिन हालांकि वे इस कार्रवाई से असंतुष्ट और निराश महसूस कर रहे थे, यांग झाओ अभी भी उनके वर्तमान स्वामी थे, यंग लॉर्ड जिसे उन्होंने अनुसरण करने के लिए चुना था, इसलिए उनके पास उनकी आज्ञा का पालन करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। यह बूढ़ा गुरु कब से अस्तित्व में नहीं है? बूढ़ा दानव बुरी तरह मुस्कुराया और बुरी तरह हंसा। इस स्थिति को विकसित होते देख ओल्ड डेमन का खून पहले से ही उबलना शुरू हो गया था, कुछ तबाही मचाने के लिए उत्सुक था। इस समय यांग झाओ को लापरवाही से इस तरह का आदेश जारी करते हुए देखकर वह तांग यूजियान के साथ मिलकर दो रक्त योद्धाओं को अवरुद्ध कर दिया। यांग झाओ, तुम पागल हो, क्यू यी मेंग गुस्से में चिल्लाई, तेजी से अपने पीछे खेती करने वालों को इशारा किया और देवेश के चारों ओर एक मानव दीवार बनाई, उसकी सुरक्षा की रक्षा करने की कसम खाई। जो कोई भी मुझे रोकने की हिम्मत करेगा वह मर जाएगा। यांग झाओ ने अपने सहयोगियों को व्यापक हमला शुरू करने के आदेश भी जारी किए। अपने दिल में अंधेरा बढ़ने के बाद यांग झाओ ने अब संकोच नहीं किया। भीड़ के पीछे जियांग चू ने चुपचाप से हंसते हुए प्रतीत होता है कि स्थिर देवेश की ओर देखा, जो केवल विश्व ऊर्जा के बपतिस्मा को स्वीकार करने के लिए वहां तैर सकता था और स्पष्ट रूप से हंस रहा था। देवेश ने स्पष्ट रूप से इसे नहीं छोड़ा, अपनी आंखें उसकी ओर घुमाई और उदासीनता से घोषणा की, नान शेंग मर गया है, तुम भी नहीं बचोगे। जियांग चू खुद को पीछे की ओर लड़खड़ाने से नहीं रोक सका, कई कदम उठाने के बाद ही खुद को स्थिर किया, तुरंत एक मजबूत मोर्चा बनाने की कोशिश की।
देवेश, मुझे डराने की कोशिश मत करो। बड़ी बड़ी बातें करने की कोशिश करने से पहले पहले अपने वर्तमान संकट को पार कर लें। दोनों पक्षों के कृषक पहले से ही पूर्ण पैमाने पर संघर्ष में लगे हुए थे। ओल्ड डेमन और तांग यूजियान न केवल यांग झाओ के आसपास के दो रक्त योद्धाओं का विरोध करने के लिए सेना में शामिल हो गए थे, बल्कि बाद के सहयोगियों के एक दर्जन से अधिक अमर असेंशन सीमा स्वामी भी थे। हालाँकि क्यू यी मेंग और देवेश के सहयोगी संख्या में कम थे, वे सभी देवेश के आसपास एक साथ इकट्ठे हुए थे, इसलिए वे एक दूसरे के साथ समन्वय और सहायता करने में सक्षम थे, जिससे यह सुनिश्चित हो गया कि वे थोड़े समय में पराजित नहीं होंगे। विभिन्न कलाकृतियों और मार्शल कौशल की प्रतिभा ने अचानक वार सिटी में अंधेरे को काट दिया और रोशन कर दिया। भीषण युद्ध अचानक छिड़ जाने से बड़े विस्फोट हुए। चाय घर के अंदर यांग वेई ने धीरे से अपना सिर हिलाया, दूसरा भाई बहुत दूर चला गया है। लियू किंग याओ ने भी हल्के से सिर हिलाया। हालाँकि विरासत युद्ध ने निर्ममता को बढ़ावा दिया, यह क्षण देवेश के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण था। यदि कोई दुर्घटना घटती है तो इसका असर उसके पूरे जीवन पर पड़ेगा। इतना कहते हुए यांग वेई तुरंत खड़े हो गए और अपना लबादा उतार फेंका, जिससे उनका मूल स्वरूप प्रकट हो गया। क्या सबसे बड़े युवा भगवान हस्तक्षेप करने का इरादा रखते हैं? लियू किंग याओ ने अपनी आँखें सिकोड़ लीं और धीरे से पूछा। एन यांग वेई ने दृढ़ता से सिर हिलाया, यांग परिवार के सबसे बड़े युवा भगवान के रूप में मुझे कार्रवाई करनी होगी। इन शब्दों को छोड़ने के बाद वह अपने संरक्षक रक्त योद्धा के साथ चाय घर से कूद गया और युद्ध के मैदान में भाग गया। लियू किंग याओ अचानक हंसे, सबसे बड़े युवा भगवान, आप वास्तव में एक सम्मानित व्यक्ति हैं। यांग वेई ने कहा कि वह यांग परिवार के सबसे बड़े युवा भगवान के रूप में हस्तक्षेप कर रहे थे, जिसका अर्थ है कि इस बार वह विरासत युद्ध में एक प्रतियोगी के रूप में नहीं, बल्कि यांग परिवार के सदस्य के रूप में कार्य करेंगे। यांग वेई इस अवसर का लाभ उठाकर अपने सहयोगियों को जुटा सकते थे और देवेश की हवेली पर हमला कर सकते थे या यांग झाओ पर हमला करने के लिए देवेश के साथ सेना में शामिल हो सकते थे। लेकिन उन्होंने इनमें से किसी भी विकल्प को नहीं चुना। जाहिर तौर पर उन्होंने इसका फायदा उठाने के बजाय स्थिति को स्थिर करने को प्राथमिकता दी। इस फैसले का लियू किंग याओ ने गहरा सम्मान किया। एक क्षण बाद यांग वेई देवेश की सेना के पास पहुँचे। जब क्यू मेंग ने उस पर ध्यान दिया तो वह तुरंत सतर्क हो गई और उसने जोर से चुनौती दी, सबसे बड़े युवा लॉर्ड का यहाँ आने का उद्देश्य क्या है? उसकी आँखों में संदेह और चिंता देखकर यांग वेई ने कुछ नहीं कहा और बस अपने अभिभावक रक्त योद्धा की ओर सिर हिलाया। बाद वाला सीधे यांग झाओ की पंक्तियों में आ गया, जिससे पहले से ही गर्म युद्ध क्षेत्र में अराजकता फैल गई। यह देखकर क्यूई मेंग थोड़ा शर्माए बिना नहीं रह सकी और उसने सम्मानपूर्वक कहा, आपकी सहायता के लिए सबसे बड़े युवा भगवान को बहुत धन्यवाद। यांग वेई ने पीछे हटने से पहले बस सिर हिलाया। यह दर्शाता है कि उनका यहाँ कोई अन्य इरादा नहीं था। यह दृश्य देवेश ने भी स्पष्ट रूप से देखा, जिससे उसका दिल थोड़ा उदास हो गया। अपने बड़े भाई के प्रति कृतज्ञतापूर्वक सिर हिलाते हुए दोनों भाई केवल एक दूसरे को चुपचाप देखते रहे और अनावश्यक शब्दों की कोई आवश्यकता नहीं थी। नीचे जियांग चू ने देवेश को ताने देने की पूरी कोशिश करते हुए उसकी मानसिक स्थिति में हस्तक्षेप करने की उम्मीद करते हुए लगातार संघर्ष को उकसाया। उसने दौड़कर उसका सामना करने की हिम्मत नहीं की, इसलिए वह केवल अपनी नफरत को बाहर निकालने और अपने डर को छुपाने के लिए इस घृणित तरीके का उपयोग कर सकता था। अभी उसकी एकमात्र इच्छा देवेश का ध्यान भंग करना और उसकी सफलता को विफल करना था।
जियांग चू की अभद्र भाषा को सुनकर देवेश के पक्ष के सभी लोगों के चेहरे पर गुस्सा था, लेकिन किसी के पास उसे चुप कराने की कोई अतिरिक्त क्षमता नहीं थी, जिससे उसका हौसला और बढ़ गया। जियांग चू को खतरनाक दृष्टि से घूरते हुए देवेश अचानक आगे बढ़ा और हल्के नीले बालों वाली एक छोटी सी गुड़िया को अपने हाथ में ले लिया और उसके माथे को अपनी उंगली से कई बार झटका दिया। दूर दर्शकों की भीड़ के बीच काले कपड़े में लिपटी एक खूबसूरत महिला अचानक दर्द से चिल्लाने लगी। उसने अपने माथे को अपने दो नाजुक हाथों से ढक लिया और गुस्से से आसमान की ओर देखने लगी। उसने अपनी निगाह के दूसरे छोर पर देवेश को फिर से अपनी उंगलियां मोड़ते हुए देखा। अब देर करने की हिम्मत न करते हुए महिला हवा में उछल गई और जोर से चिल्लाई, मैं पहले से ही यहाँ हूँ, इसे मत मारो। यह क्रोध भरी आवाज सुनकर देवेश की हरकतें रुक गईं। यह देखकर कि वह अब गुड़िया के माथे पर हाथ फेरने की तैयारी नहीं कर रहा है, शुई लिंग ने देवेश की ओर उदास दृष्टि डालने से पहले राहत की सांस ली और अपने दांत पीसते हुए बोली, तुम क्या चाहते हो? इस बार मेरी मदद करो और यह चीज तुम्हारी है। देवेश ने छोटी सी गुड़िया को उठाते हुए चिल्लाया। ऐसा लग रहा था जैसे वह बोलते समय काफी दबाव झेल रहा हो। वास्तव में शुई लिंग अचानक बहुत खुश हो गई। उसकी आंखें गुड़िया और देवेश के चेहरे के बीच आगे पीछे घूम रही थीं, जो स्पष्ट रूप से प्रत्याशा से भरी हुई थीं। उसकी अभिव्यक्ति देखकर देवेश ने उसके बालों से बनी गुड़िया को शुई लिंग की ओर फेंक दिया, जिसने उसे झट से पकड़ लिया, एक अनमोल खजाने की तरह कसकर पकड़ लिया, खुद को खुशी से हंसने से नहीं रोक पाई। इस आत्मा बंधनकारी अभिशाप की यातना को सहने के बाद से शुई लिंग को इस छोटी सी गुड़िया से बेहद नफरत हो गई थी और उसने जागते हुए हर पल यह सोचने में बिताया था कि वह इसे देवेश से कैसे चुराएगी और अपनी आज़ादी वापस हासिल करेगी। इसे सुविधाजनक बनाने के लिए वह वोर सिटी में रही और गुप्त रूप से अवसरों की तलाश में रही। लेकिन इतने लंबे समय के बाद भी ऐसा कोई बदलाव नजर नहीं आया क्योंकि उसने देवेश की हवेली में आसानी से पैर रखने की हिम्मत नहीं की थी, लेकिन अचानक उसे वह बेशकीमती वस्तु आसानी से मिल गई थी जिसका उसने कभी सपना भी देखा था। शुई लिंग को अचानक महसूस हुआ कि बंधनों की अदृश्य परत जो उसे बांधे हुए थी गायब हो गई, उसके और छोटी गुड़िया के बीच की कड़ी गायब हो गई। इस क्षण वह एक बार फिर आजाद थी। गुड़िया को गंभीरता से अपनी जेब में डालते हुए, उसे हल्के से थपथपाते हुए यह सुनिश्चित करने के लिए कि वह सुरक्षित है, शुई लिंग फिर शांत हो गई और उत्सुकता से अपनी आंखें देवेश की ओर घुमाई और उपहास किया, क्या तुम्हें डर नहीं है कि मैं यह चीज लेकर भाग जाऊंगी? स्वतंत्र महसूस करना। आपकी मदद के बिना भी मैं ठीक हो जाऊंगा, लेकिन याद रखें कि जो लोग मुझे धोखा देने की हिम्मत करते हैं उनका कभी भी अच्छा अंत नहीं होता है। देवेश ने ठंडी सांस ली। शुई लिंग ने तिरस्कारपूर्वक थूकते हुए कहा, ऐसे समय में भी आप अभी भी बड़ी बातें करने की कोशिश कर रहे हैं, हम। हालांकि उसने ऐसा कहा, लेकिन थोड़ी देर रुकने के बाद उसने आगे कहा, लेकिन आप भाग्यशाली हैं, आपने गलत नहीं देखा। यह लड़की ऐसी इंसान नहीं है जो अपना कर्ज न चुकाए। हालांकि देवेश ने उस रात उसे प्रताड़ित किया था, फिर भी उसने ऐसा करते समय काफी गणना की थी। उसने उसे केवल कुछ दर्द का एहसास होने दिया था और वास्तव में उसे कभी घायल नहीं किया था। इसके अलावा इतने लंबे समय के बाद भी देवेश ने कभी भी छोटी गुड़िया का इस्तेमाल उसे शर्मिंदा करने या उसके साथ जबरदस्ती करने के लिए नहीं किया था। यदि वह उसे लज्जित या अपमानित करना चाहता था तो शुई लिंग को पता था कि वह विरोध नहीं कर पाएगी।
समय के साथ शुई लिंग को एहसास हुआ कि यह आदमी एक घृणित खलनायक नहीं था। उसे नियंत्रित करने का उसका एकमात्र उद्देश्य यह था कि वह वास्तव में उससे डरता था। मुझे बताओ, तुम मुझसे क्या करवाना चाहते हो? शुई लिंग ने पूछा। मेरे लिए उस आदमी को पकड़ो। देवेश ने दूर से जियांग चू की ओर देखा। सीधी सी बात है। शुई लिंग ने गर्व से फुसफुसाया और अपनी कलाई को झटका दिया। पानी की लगभग पारदर्शी धारा अचानक उसके हाथ से निकल गई। पानी की यह धारा एक संवेदनशील रस्सी की तरह थी, जो अराजक भीड़ को दरकिनार करते हुए अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रही थी और अभी भी कोस रहे जियांगचू को तुरंत लपेट लिया। जियांगचू हैरान रह गया और उसने विरोध करने के लिए तुरंत अपनी ट्रू क्यूई को धक्का दे दिया, लेकिन एक विशिष्ट अमर असेंशन बाउंड्री आठवें चरण के कल्टीवेटर के तरीकों के खिलाफ जियांगचू का प्रतिरोध संभवतः क्या हासिल कर सकता था। चाहे उसने कितनी भी कोशिश की हो, उसे बांधने वाली पानी की धारा टस से मस नहीं हुई। यहाँ आओ, शुई लिंग ने हल्की सी चीख निकाली और पानी की रस्सी को खींचा। घबराई हुई जियांगचू को तेजी से उसके सामने खींच लिया गया। संघर्ष करना बंद करो, वरना, शुई लिंग ने हल्के से खर्राटे लेते हुए भौहें सिकोड़ ली। उसने जियांगचू के कंधे पर हाथ मारा और फिर उसे लापरवाही से देवेश की ओर फेंक दिया, जैसे कि वह कूड़े का एक टुकड़ा फेंक रही हो। घटनाओं का पूरा क्रम वास्तव में उसके लिए एक साधारण मामला था। देवेश के ठंडे उदासीन चेहरे को करीब से देखकर जियांगचू के चेहरे का सारा रंग उड़ गया और वह जल्दी से चिल्लाया, नौवें युवा भगवान, मुझे माफ कर दो। देवेश ने व्यंग किया, अब पश्चाताप करने की कोशिश कर रहे हो? बहुत देर हो गई। शी. आकाश में छाए काले बादलों से ऊर्जा का एक जबरदस्त झोंका देवेश पर गिरा। विश्व ऊर्जा की इस प्रचंड धारा के तहत जियांगचू, जो देवेश के करीब था, ने अपनी ट्रू क्यूई को सील कर दिया था और उसे सीधे ऊर्जा के इस बोल्ट के नीचे रखा गया था। एक बार जब यह हिट हुआ तो जियांगचू का शरीर तेजी से सूज गया क्योंकि उसकी त्वचा पर दरारें दिखाई देने लगीं। क्षति इतनी बड़ी थी कि उसकी आंखें बाहर निकलने लगीं और उसकी हड्डियों से सारा मांस छिल गया। हालांकि यह भयानक दृश्य केवल एक सेकंड के विभाजन के लिए प्रदर्शित हुआ था। हुलाला। एक धीमी धमाके के साथ जियांगचू खूनी कोहरे में विस्फोट हो गया, उसकी हड्डियां भी नहीं बचीं। भीषण युद्ध क्षेत्र अचानक एक पल के लिए रुक गया और हर कोई अविश्वसनीय रूप से हवा में बहते खूनी बादल को देखने लगा। वे सभी स्तब्ध लग रहे थे कि जियांग परिवार के युवा भगवान इतनी बुरी तरह मर जाएंगे। पहले नान शेंग को मार दिया गया था और अब जियांगचू को दफनाने की किसी उम्मीद के बिना मर गया था। देवेश, उसने वास्तव में वही किया जो उसने कहा था। यहां तक कि यांग झाओ भी इन दो लोगों की रक्षा नहीं कर सके। हमारे सारे कर्ज चुका दिए गए हैं, शुई लिंग ने देवेश से विजयी भाव से कहा। देवेश ने धीरे से अपनी आंखें बंद करने से पहले सिर हिलाया। उनकी सफलता तेजी से निकट आ रही थी और उनके पास अब बाहरी मामलों पर ध्यान देने का समय नहीं था। इस समय वह अपने ज्ञान सागर को खोलने और आधिकारिक तौर पर अमर असेंशन सीमा में प्रवेश करने के अवसर की प्रतीक्षा करते हुए केवल विश्व ऊर्जा बपतिस्मा को पूरी तरह से झेलने पर ध्यान केंद्रित कर सकता था।
जियांग चू की हत्या के बाद काले बादलों में निहित विनाशकारी ऊर्जा पूरी तरह से सक्रिय हो गई। ऊर्जा का एक के बाद एक झोंका कभी न खत्म होने वाली धारा के साथ देवेश की ओर प्रवाहित हो रहा था, जिससे उपस्थित सभी लोगों के दिल की धड़कनें बढ़ गई थीं। वे सोच रहे थे कि क्या यांग परिवार के सबसे छोटे युवा भगवान का इस बपतिस्मा से पुनर्जन्म होगा या हमेशा के लिए नष्ट हो जाएगा। यांग झाओ ने निराशा से आकाश की ओर देखा और चिल्लाया, बड़े भाई, क्या इसका मतलब यह है कि आप नौवे भाई के पक्ष में खड़े हैं? यांग वेई ने अपना सिर हिलाया और स्पष्ट रूप से कहा, बिग ब्रदर नौवे भाई का पक्ष नहीं ले रहा है। यह दूसरा भाई है जो चीजों को बहुत आगे तक ले जा रहा है। होश में आओ और सोचो कि तुम अभी क्या कर रहे हो। विरासत युद्ध जीतने के लिए किसी भी तरीके का इस्तेमाल किया जा सकता है। मैं निश्चित रूप से जानता हूं कि मैं क्या कर रहा हूं, यांग झाओ ने ठंडी आवाज में कहा। यांग वेई की अभिव्यक्ति थोड़ी धीमी हो गई और उन्होंने आह भरी, आप नान शेंग और जियांग चू को नौवे भाई से बचाना चाहते हैं। बड़े भाई के पास कहने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन आप नौवे भाई की भविष्य की उपलब्धियों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। बड़े भाई सिर्फ खड़े होकर अज्ञानता का दिखावा नहीं कर सकते। यदि स्थिति उलट जाती तो मुझे यकीन है कि नौवां भाई दूसरे भाई की अगले महान क्षेत्र में सफलता में बाधा नहीं डालेगा। जैसे उस पर बिजली गिर गई हो, यांग झाओ स्तब्ध रह गया। उसका चेहरा शर्मिंदगी से लाल हो गया और उसकी अभिव्यक्ति दर्दनाक रूप से मुड़ गई, लेकिन जल्द ही इसकी जगह उसकी पिछली निर्दयता ने ले ली, जिसमें पागलपन का अंश मिला हुआ था। अभी वह अपना मूड स्थिर नहीं कर पा रहा था। यदि वह पूरी तरह से शांत होता तो शायद उसे अपने कार्यों की मूर्खता का एहसास हो सकता था, लेकिन इस समय उसके मन में केवल देवेश को हराने का विचार था। हाँ, जैसे ही दोनों भाई बात कर रहे थे, अचानक एक बड़ा धमाका हुआ और इस तेज आवाज के साथ देवेश के शरीर से और भी अधिक गाढ़ी और अधिक घातक राक्षसी क्यूई फैलने लगी। इस आभा से प्रभावित होकर उपस्थित सभी साधकों, जिनमें वे लोग भी शामिल थे जो अमर स्वर्गारोहण सीमा तक पहुंच गए थे, को अपने दिलों में बुराई को दबाना मुश्किल हो गया। केवल बूढ़ा दानव खुशी से हंसा। इस समृद्ध राक्षसी क्यूई के बीच उसकी शक्ति कुछ हद तक बढ़ी हुई प्रतीत हुई। वास्तव में इस छोटे बच्चे के साथ क्या हो रहा है? दूरी में मेंगवू या की अभिव्यक्ति गरिमापूर्ण थी और वह खुद से बुदबुदा रहा था। वह समझ नहीं पा रहा था कि देवेश के शरीर में इतनी राक्षसी क्यूई कैसे थी, उसकी पिछली सच्ची यांग युआन क्यूई कहाँ चली गई? वह राक्षसी क्यूई की दास्ता होनी चाहिए। क्या कोई खतरा है? मास्टर जिया निंग चांग ने उत्सुकता से कहा। इतनी दूर से भी उस पर राक्षसी क्यूई का कुछ प्रभाव पड़ा था, लेकिन उसके माथे पर हल्का नीला रत्न एक हल्की चमक बिखेर रहा था जो उसके चारों ओर के अंधेरे को दूर कर रहा था। मुझे नहीं पता, मिंग वू या भी घाटे में थी। उसकी चेतना पूरी तरह से उसके दिमाग में डूबी होनी चाहिए ताकि उसके पास अपने शरीर से आने वाली ऊर्जा के विस्फोट को नियंत्रित करने का कोई रास्ता न हो। यह सफलता पिछली सभी सफलताओं से अलग थी। जब एक कृषक ने अपनी सच्ची क्यूई में बदलाव के बजाय अमर असेंशन सीमा पर पदोन्नति की, तो प्राथमिक ध्यान उनके ज्ञान सागर के उद्घाटन पर था। अभी देवेश की चेतना निश्चित रूप से अंदर की ओर केंद्रित थी, इसलिए यह संभव था कि वह अपने भौतिक शरीर पर कोई ध्यान नहीं दे रहा था, जिसके परिणामस्वरूप वह अपने भीतर राक्षसी क्यूई पर नियंत्रण खो रहा था और उसे अपने परिवेश में जारी कर रहा था। स्थिति बदतर होती जा रही है, यह देखकर कि लड़ाई अधिक से अधिक हिंसक होती जा रही है, मेंग वू या के चेहरे पर गहरी चिंता दिखाई दी।
उन्हें इस बात की चिंता नहीं थी कि देवेश इस परीक्षण को सुरक्षित रूप से पास कर पाएगा या नहीं, बल्कि उन्हें इस बात की चिंता थी कि वोर सिटी में उन लोगों का क्या होगा जो इस बुरी ताकत से प्रभावित थे। यदि देवेश की सफलता के कारण वोर सिटी के हजारों लोगों का दिमाग भ्रष्ट हो गया तो वह एक महान पापी बन जाएगा। अपनी दिव्य भावना को फैलाते हुए मेंगवुया का चेहरा और अधिक गहरा हो गया। उन्होंने देखा कि पूरे वोर सिटी में विभिन्न विवाद और यहाँ तक कि कुछ लड़ाइयाँ भी छिड़ गई थीं। इन लोगों का विरासत युद्ध से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन देवेश के शरीर से राक्षसी क्यूई ने उनके बुरे आवेगों को उत्तेजित करने के बाद धीरे धीरे अपनी भावनाओं पर नियंत्रण खो दिया था, छोटी छोटी शिकायतों और तर्कों को पूर्ण संघर्ष में बदल दिया था। इस समय पूरा शहर युद्ध के मैदान में तब्दील हो रहा था और जगह जगह तलवारें खींची हुई थीं और खून बहाया जा रहा था। और जैसे जैसे समय बीतता गया, चीजें और भी बदतर होती गईं। जब तक देवेश इस राक्षसी क्यूई को अपने शरीर में वापस नहीं ले लेता, स्थिति अपूरणीय हो जाएगी। एक अकेले व्यक्ति की सफलता ने वास्तव में पूरे शहर को प्रभावित किया। यह प्राचीन काल से एक मिथक की तरह था। मेंग वू या अपना सदमा छुपा नहीं सकी। अचानक उसकी अभिव्यक्ति बदल गई क्योंकि उसने तेजी से वार सिटी के केंद्र की ओर देखा और आह भरी, आखिरकार इसने उन्हें चिंतित कर दिया है। चिंतित कौन? जिया निंग चांग ने उत्सुकता से पूछा। वे पुराने भूत मेंग वू या ने गहरी सांस ली और कहा, आप पहले घर वापस जाएं। मुझे डर है कि चीजें असुरक्षित होने वाली हैं। मैं वापस नहीं जाना चाहता। जिया निंग चांग ने दूर से देवेश की ओर देखते हुए अपना सिर हिलाया, जूनियर ब्रदर अभी भी वहीं है। वापस जाओ, मेंग वू या ने धीरे से सांत्वना दी, चिंता मत करो, मैं देवेश को सुरक्षित वापस लाऊंगा। जिया निंग चांग ने अनिच्छा से सिर हिलाने से पहले थोड़ी देर के लिए झिझकते हुए कहा, गुरु, यदि आप उसे वापस नहीं ला सके तो शिष्य भी मर जाएगा। इन अशुभ शब्दों को छोड़ने के बाद जिया निंग चांग घूम गया और देवेश की हवेली की ओर दौड़ पड़ा। वह जानती थी कि वह इस स्थिति में देवेश की मदद करने के लिए कुछ नहीं कर सकती और अगर उसने जाने की जिद की तो वह केवल अपने मालिक के लिए बोझ बन जाएगी, इसलिए वह आज्ञाकारी होकर वापस लौट आई। अपने कीमती प्रशिक्षु की तेजी से लुप्त होती पीठ को देखते हुए मिंगवू या फूट फूट कर मुस्कुराया। वास्तव में सोच रहा था कि उसके पिछले जीवन में देवेश पर कितना कर्ज था जो उसे उसकी मदद करने के लिए मजबूर करता रहा। दूर तक घूरते हुए और आठ आकृतियों को देवेश की ओर उड़ते हुए देखकर मिंगवू या ने आह भरी और आगे बढ़ना शुरू कर दिया। ये आठ आकृतियां आठ महान परिवारों के अमर उद्गम सीमा से ऊपर के स्वामी थे, जिन्हें युद्ध शहर में तैनात किया गया था। वे सभी सौ साल से अधिक उम्र के थे और आमतौर पर सभी सांसारिक मामलों को नजरअंदाज करते हुए सील मंदिर में बैठे रहते थे। आज से पहले उन्होंने इस टकराव पर कोई ध्यान नहीं दिया था। भले ही यांग झाओ और देवेश दूसरे को मार दें, वे हस्तक्षेप नहीं करेंगे। लेकिन अब वे और अधिक शांत नहीं बैठ सकते थे। संपूर्ण वोर सिटी राक्षसी क्यूई द्वारा कवर किया गया था और हर कोई धीरे धीरे प्रभावित हो रहा था, जिससे उन्हें मामले से निपटने के लिए आगे बढ़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। इन आठों लोगों के चेहरों पर भाव उदासीन थे, उनमें से कुछ में देवेश द्वारा परेशान किए जाने पर थोड़ी नाराजगी भी दिख रही थी। तेजी से देवेश के पद पर पहुंचकर आठों मास्टर थम गए। किसी ने भी इन आठ बूढ़ों के आने पर ध्यान नहीं दिया था, इसलिए जब वे अचानक प्रकट हुए तो हर कोई हैरान रह गया। पर्याप्त यांगली टिंग ने खर्राटा लिया।
यांग झाओ और देवेश के सहयोगी, जो एक दूसरे पर जमकर हमला कर रहे थे, तुरंत रुक गए, जैसे कि इस शब्द में कोई जादू था जो उनकी गतिविधियों को जबरन रोक सकता था। यांग वेई जल्दी से ठीक हो गए और जल्दी से अपनी मुट्ठी बंद कर ली। आठ वरिष्ठों को नमस्कार। यांग झाओ, जिनकी आंखें अभी भी लाल थीं, ने भी जल्दी से अपनी अभिव्यक्ति को समायोजित किया, सम्मानजनक चेहरा धारण किया और वैसा ही किया। इन आठ बूढ़ों के सामने उसे कोई अनादर दिखाने की हिम्मत नहीं हुई। पास के चाय घर में लियू किंग याओ भी तुरंत पहुंचे और विनम्रता से झुके। हर कोई अचानक काफी सम्मानित हो गया। यांग ली टिंग ने यांग झाओ की ओर एक फीकी नजर डाली। उसका चेहरा अभी भी उदासीन था क्योंकि उसने अपना हाथ उठाया और उसकी ओर ऊर्जा का एक विस्फोट भेजा। इस ऊर्जा के प्रभाव में यांग झाओ की आंखों ने तुरंत अपनी पूर्व स्पष्टता बहाल कर दी। अपने सामने की अव्यवस्था को शून्य भाव से देखते हुए उसे अपने प्रत्येक आदेश और कार्यों की याद आई। उसके माथे पर पसीने की बूंदें भर गईं। हिलाए जाने के बाद आखिरकार उसे होश आ गया। थोड़ी सी राक्षसी क्यूई को सहन करने में असमर्थ, क्या आपको लगता है कि आप इतनी कमजोर मानसिक शक्ति के साथ यांग परिवार के बच्चे होने के योग्य हैं? यांगली टिंग विवाद। यांग झाओ तुरंत पीला पड़ गया। उसने अपना सिर नीचे कर लिया और अपनी मुट्ठियां भींच लीं। जूनियर ने ग्रैंड एल्डर को निराश किया है। यांग ली टिंग ने नाक भौं सिकोड़ ली और अब उस पर कोई ध्यान नहीं दिया, जिससे यांग झाओ को खुद की और आलोचना करनी पड़ी। इस तरह की जबरदस्त उपेक्षा ने उसके गौरव को गहरी चोट पहुंचाई और वह यह सोचने से खुद को नहीं रोक सका कि वह वास्तव में अपने नौवें भाई से भी बदतर था। जैसे ही यह विचार उसके दिमाग में आया, उसने तुरंत इसे दूर कर दिया। उसे डर था कि कहीं वह फिर से अपने नकारात्मक मूड से प्रभावित न हो जाए। यदि वास्तव में ऐसा हुआ तो यांग परिवार में उसका भविष्य अनिश्चित हो सकता है। तुम बुरे नहीं हो। यांग ली टिंग ने यांग वेई की ओर देखा और धीरे से सिर हिलाया। यांग वेई थोड़ा आश्चर्यचकित हुए और तुरंत उत्तर दिया, बड़े बुजुर्ग बहुत दयालु हैं। यांग झाओ राक्षसी क्यूई से प्रभावित था, जबकि यांग वेई अपने दिल को मजबूती से बनाए रखने में सक्षम था। इससे यांग ली टिंग की स्वीकृति प्राप्त हुई। यह छोटी बच्ची भी बुरी नहीं है। एक थोड़े मोटे बूढ़े व्यक्ति ने क्यू यी मेंग की ओर देखा और हंसा। वह भी उन चंद लोगों में से एक थी जिन पर देवेश का कोई असर नहीं था। बेशक मेरे क्यू परिवार के लोग अच्छे हैं, क्यू दाओ रेन के चेहरे पर गर्व का भाव झलक रहा था। क्यू यी मेंग के प्रदर्शन ने भी उन्हें काफी संतुष्ट किया था। प्रणाम बड़े बुजुर्ग, क्यू यी मेंग आगे बढ़े और तुरंत पूछा, क्या जूनियर आठ सीनियर्स के यहाँ पहुंचने के उद्देश्य के बारे में पूछताछ कर सकता है? जैसे ही वह बोली, उसकी अभिव्यक्ति घबराहट भरे रंग से भर गई। विरासत युद्ध के दौरान ये आठ बूढ़े कभी भी सार्वजनिक रूप से सामने नहीं आए थे और आमतौर पर सांसारिक मामलों पर कोई ध्यान नहीं देते थे, इसलिए अब उनका अचानक प्रकट होना स्पष्ट रूप से देवेश की वर्तमान स्थिति के कारण था। अभी देवेश की स्थिति चिंताजनक थी। आठ महान परिवारों और ऐशग्रे क्लाउड इविल लैंड में कई गहरी शिकायतें थीं, विशेष रूप से पुरानी पीढ़ी की। वे शैतान के पथ और इसे विकसित करने वाले सभी लोगों के साथ कुछ भी करने से घृणा करते थे, इसलिए इन परिस्थितियों में क्यों ये कैसे कर सकते थे मैं चिंतित नहीं हूँ। क्यों दाओ रेन ने उत्तर देते हुए संयम से मुस्कुराते हुए कहा, यदि आप जानना चाहते हैं तो आपको भाई यांग से पूछना चाहिए। यह सब यांग परिवार के एक सदस्य के कारण हुआ। क्यू यी मेंग ने तुरंत अपना ध्यान यांग ली टिंग की ओर लगाया।
हालाँकि बाद वाले ने एक शब्द भी नहीं कहा, बल्कि देवेश को घूरता रहा जो अभी भी विश्व ऊर्जा बपतिस्मा को सहन कर रहा था। उसकी अभिव्यक्ति धीरे धीरे ठंडी होती जा रही थी। क्यूई मेंग अपने दिल को जकड़ने से नहीं रोक सकी, उसके भीतर बेचैनी की भावना बढ़ रही थी। यांग ली टिंग के हाव भाव से उनका असंतोष साफ झलक रहा था, लेकिन देवेश अभी भी यांग परिवार का सदस्य था, उनका वंशज। अगर यह कोई और होता तो शायद यांग ली टिंग ने पहले ही उसे मार डाला होता। बूढ़े आदमी, बस आराम से बैठो और देखो। मेरे युवा मास्टर के बारे में कोई विचार मत प्राप्त करो, नहीं तो यह बूढ़ा मास्टर असभ्य हो जाएगा। बूढ़ा दानव यांग लिटिंग पर मुस्कुराया और चिल्लाया, जो जीवन और मृत्यु से अनभिज्ञ था। सभी के हाव भाव अचानक अजीब हो गए। वास्तव में किसी ने उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर के सामने अहंकारपूर्ण व्यवहार करने का साहस किया। जब उन्होंने ओल्ड डेमन को सुना तो सभी आठ बड़े बुजुर्गों ने एक ही समय में अपना सिर घुमाया। उनकी दिव्य इंद्रियाँ तुरंत ओल्ड डेमन पर टिक गईं, जिसने जवाब में देवेश द्वारा छोड़ी जा रही बुरी ऊर्जा के साथ समन्वय करते हुए अपने शैतान क्यूई को हिंसक रूप से धकेल दिया, जिससे सभी को यह आभास हुआ कि युद्ध छिड़ने वाला था। उसकी दुष्ट साधना तकनीक क्या यह आपने सिखाई थी? यांगली टिंग ने लापरवाही से पूछा, जाहिर तौर पर ओल्ड डेमन को उसकी आँखों में नहीं डाला। हे हे, उसके बारे में आप गलत हैं, बूढ़े दानव ने धीरे से अपना सिर हिलाया। उसके चेहरे पर डर का कोई निशान नहीं था। इस बूढ़े मास्टर के पास यंग मास्टर को पढ़ाने की योग्यता नहीं है। यह सब उसकी अपनी खेती का परिणाम है। यंग मास्टर जैसा व्यक्ति पाना आपके यांग परिवार का आशीर्वाद है। आपको उसका सम्मान करना चाहिए। आपके परिवार का भविष्य निश्चित रूप से यंग मास्टर पर निर्भर करेगा। ओल्ड डेमन ने जोर जोर से और निःसंकोच रूप से आठ महान परिवार के ऊपर के अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स को फटकार लगाई थी, जिससे हर कोई आश्चर्यचकित होकर उसे घूरने लगा था। हास्यास्पद यांगली टिंग ने ठंडे स्वर में छींकते हुए अपना हाथ लहराया। इस हथेली के प्रहार का सामना करते हुए ओल्ड डेमन अपने घुटनों को थोड़ा झुकने से नहीं रोक सका, लगभग जमीन पर गिर गया, लेकिन वह किसी तरह खुद को सीधा रखने में कामयाब रहा। दूसरी ओर रक्त दानव कठपुतली जो पास ही थी, विस्फोट से खून का कोहरा बन गया, यहाँ तक कि उसकी हड्डियाँ भी बिखर गईं। जैसे ही बूढ़े दानव ने यांग ली टिंग की ओर देखा तो उसकी आँखों में अचानक एक ठंडी रोशनी चमक उठी। हम आठ पूर्ण अमर असेंशन सीमा स्वामी सभी ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं। उनमें से किसी ने भी नहीं सोचा था कि ओल्ड डेमन इस हमले का भी सामना कर सकता है। भले ही यांग ली टिंग ने अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल नहीं किया था, लेकिन यह हमला कुछ ऐसा नहीं था जिसका कोई सामान्य पीक इमोर्टल असेंशन कल्टीवेटर विरोध कर सके। कम से कम उसकी हड्डियाँ टूट जानी चाहिए थीं और जमीन पर घुटनों के बल बैठते समय उसे खून की उल्टियाँ करनी चाहिए थीं। हालाँकि ओल्ड डेमन केवल थोड़ा लड़खड़ाया था। यह कुछ ऐसा नहीं था जो अमर असेंशन मास्टर्स को करने में सक्षम होना चाहिए। हालाँकि यांगली टिंग ओल्ड डेमन से काफी नाराज थे, फिर भी वह इस दुनिया के शिखर पात्रों में से एक थे। चूँकि वह एक ही वार से दूसरे को घुटने टेकने पर मजबूर करने में असफल रहा था, इसलिए हमला जारी रखने से उसे केवल हार का सामना करना पड़ेगा, इसलिए उसने बस ठंडे स्वर में खर्राटे लिए और उसे नजरअंदाज कर दिया। यह देखकर ओल्ड डेमन धीरे से हंसा। उसकी आभा खतरनाक होती जा रही थी क्योंकि वह लगातार यांगली टिंग को घूरता रहा। उनके ब्लड डेमन पपेट को परिष्कृत करना आसान नहीं था, इसलिए यांगली टिंग द्वारा इसे वाष्पीकृत होते देखकर स्वाभाविक रूप से वह नाराज हो गए।
लेकिन देवेश की वर्तमान स्थिति और सामान्य स्थिति को देखते हुए ओल्ड डेमन केवल अपने गुस्से को दबा सकता था, अनावश्यक लड़ाई शुरू करने की हिम्मत नहीं कर रहा था। सीनियर यंग क्यूई मेंग ने सावधानी से पुकारा, उसका दिल बेचैनी से भर गया और उसका मुंह सूख रहा था। देवेश इस समय टूट रहा है। यदि आपके पास उसके लिए कोई निर्देश हैं तो क्या आप शायद इस जूनियर को बता सकते हैं? जूनियर आपकी बात आप तक जरूर पहुंचाएगा। उसे पहले से ही इस बात का अंदाजा था कि उसके दिल में यांगली टिंग के क्या विचार हैं, लेकिन वह उनकी पुष्टि नहीं कर सकती थी, इसलिए सबसे अच्छा तो यह हो सकता था कि वह देवेश के लिए कुछ समय हासिल करने के लिए इस तरह की बयानबाजी का इस्तेमाल कर सकती थी, उम्मीद कर रही थी कि यांगली टिंग अधिक जोर देगी पारिवारिक संबंधों पर और इस घटना को बीत जाने दें। दुर्भाग्य से यांगली टिंग ने उसे जवाब देने की भी जहमत नहीं उठाई। उसकी नजरें पूरी तरह से देवेश पर केंद्रित थीं, जो अभी भी विश्व क्यूई बपतिस्मा स्वीकार कर रहा था। केवल एक चीज जो क्यूई मेंग समझ सकती थी वह थी उसकी धीरे धीरे डूबती हुई अभिव्यक्ति। जब से देवेश की चेतना उसके मन में समा गई थी, तब से उस अडिग स्वर्ण कंकाल की बुरी ऊर्जा बिना रुके बाहर निकल रही थी। इस समय राक्षसी क्यूई के अभिसरण का कोई संकेत नहीं था, वास्तव में इसके बजाय इसका विस्तार हो रहा था। यांग ली टिंग की भौहें सिकुड़ गईं और अन्य सात above immortal ascension boundary master के चेहरे भी बहुत आकर्षक नहीं थे। भाई यांग, ऐसा लगता है कि यह बच्चा शैतान की आदतों में डूबा हुआ है, मोटे बूढ़े ने आह भरते हुए कहा। यह अफसोस की बात है कि इतना अच्छा अंकुर गलत रास्ते पर गिर गया। उसने पहले ही यांग ली टिंग को आगे आने और देवेश को इस राक्षसी क्यूई को दबाने में मदद करने के लिए मनाने की कोशिश की थी, लेकिन यांग ली टिंग ने उसकी बात नहीं मानी और तब तक देरी करता रहा जब तक कि चीजें ऐसी स्थिति से आगे नहीं बढ़ गईं जहां से वापसी संभव नहीं थी। उसके शरीर में इतनी राक्षसी क्यूई कैसे हो सकती है? एक और बूढ़े व्यक्ति ने अपना सबसे बड़ा संदेह व्यक्त करते हुए भौहें चढ़ा ली। एक ट्रू एलिमेंट बाउंड्री नौवें चरण के कल्टीवेटर के लिए इतनी ट्रू क्यूई रखना असंभव था। उसके डेंटियन और मेरिडियन आखिरकार अथाह गड्ढे नहीं थे। फिर भी देवेश ने जितनी ऊर्जा पहले ही जारी कर दी थी वह peak immortal ascension boundary master के पूरे रिजर्व के लगभग बराबर थी और उसने कोई संकेत नहीं दिखाया कि यह उसकी सीमा थी। ऐसा लगता है जैसे वह काफी समय से इस दुष्ट साधना तकनीक का अभ्यास कर रहा है। एक बूढ़े व्यक्ति ने अपना सिर घुमाते हुए और यांगली टिंग को घूरते हुए कहा, भाई यांग, आप क्या करने जा रहे हैं? जल्दी करो और अपना मन बनाओ। यदि आप उसे ऐसे ही जारी रखने की अनुमति देते हैं तो वोर सिटी के हजारों लोग शैतान के रास्ते पर गिर जाएंगे। हालांकि वह आपके यांग परिवार का सदस्य है, फिर भी जीवन का ऐसा नुकसान अस्वीकार्य है। मुझे व्याख्यान देने का अभिमान मत करो, यांगली टिंग ने ठंडे स्वर में कहा। ऐसा लग रहा था कि वह किसी निर्णय पर पहुंच गए हैं। वरिष्ठ, आप क्या करने की योजना बना रहे हैं? क्यू यी मेंग तेजी से आगे बढ़ी। जैसे जैसे उसने पूछा, उसके दिल में बेचैनी तेजी से बढ़ती गई। क्यू डाओ रेन ने अपनी भौंह सिकोड़ ली और धीरे से अपना हाथ बढ़ाया। क्यू यी मेंग को अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे वह किसी अदृश्य शक्ति से बंधी हुई थी और तेजी से क्यू डाओ रेन की तरफ खींची गई थी।
बड़े बुजुर्ग क्यू यी मेंग का सुंदर चेहरा पीला पड़ गया। यह यांग परिवार का मामला है, बीच में मत पड़ो। क्यू दाओ रेन ने धीरे से अपना सिर हिलाया और क्यू यी मेंग के शरीर को थपथपाया, जिससे वह अपनी जगह पर लॉक हो गई और हिलने डुलने में असमर्थ हो गई। क्यू यी मेंग अपना मुंह भी नहीं खोल सकती थी, केवल निष्क्रिय रूप से देख पा रही थी। उसकी आंखों में चिंता और बेबसी भरी हुई थी। तुम भी चुप रहो अरे लड़के, वो परिवार के उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर ने हुओ जिंग चेन की ओर चिल्लाया, जिसने देखा कि वह बोलने ही वाला था। उसने तुरंत उसे कैद कर लिया और अपनी तरफ खींच लिया। इसका अनुभव करते हुए वो जिंग चेन अपनी आंखें घुमाने से नहीं रोक सका। दो आठ महान परिवारों के वंशजों ने तुरंत बोलने की अपनी क्षमता खो दी थी, जिससे उपस्थित सभी लोगों को तुरंत एहसास हुआ कि स्थिति कितनी गंभीर हो गई थी। जाहिर तौर पर ये आठ लोग देवेश के बारे में कुछ करना चाहते थे, नहीं तो वे कभी ऐसी खुली कार्रवाई नहीं करते। भाई यांग, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, आपको कार्रवाई करनी होगी, एक बूढ़े आदमी ने कुछ अधीरता से कहा। आमतौर पर वे सील मंदिर में बैठते थे और केवल अपनी ही साधना में भाग लेते थे, इस उम्मीद में कि वे जीवित रहते हुए स्वयं को प्रबुद्ध करेंगे और एक कदम आगे बढ़ेंगे। लेकिन आज देवेश के कारण हुई गड़बड़ी के कारण उन्हें प्रकट होने के लिए मजबूर होना पड़ा। स्वाभाविक रूप से उनमें से कुछ असंतुष्ट थे। हर कोई उस मोटे बूढ़े व्यक्ति की तरह नहीं था जो देवेश के अनुभव से सहानुभूति रखता था और उसकी बर्बाद क्षमता पर खेद महसूस करता था। यांग ली टिंग ने हल्के से सिर हिलाया और देवेश के आसपास इकट्ठा हुए विभिन्न युवा पीढ़ी के नेताओं की ओर देखा और कहा, एक तरफ खड़े हो जाओ। हालांकि इस महत्वपूर्ण मोड़ पर डोंग किंग हान हालांकि स्पष्ट रूप से घबराए हुए थे, फिर भी देवेश के सामने दृढ़ता से खड़े रहे। उन्होंने न तो विनम्र और न ही हड़बड़ी में पूछा, सीनियर के इरादों के बारे में क्या आप कृपया इस जूनियर को समझा सकते हैं? उस सिस्टर भी तुरंत आगे बढ़ी और डोंग किंग हान के पास खड़ी हो गई और यांग ली टिंग को गंभीरता से घूरने लगी। टेन थाउजेंड फ्लावर पैलेस की चार लड़कियां, पर्पल फर्न वैली की Luo Xiao Man, pure heart palace की जुओ फैंग, सोरिंग फेदर पवेलियन की चू जिंगशान, डुआन म्यू परिवार की पांच अमर असेंशन सीमाएं। सभी लोग आगे आए और पंक्तिबद्ध हो गए। अमर असेंशन बाउंड्री के आठों मास्टर्स आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके। उनमें से किसी ने भी कल्पना नहीं की थी कि देवेश का आकर्षण इतना महान होगा। यहां तक कि इस तरह की स्थिति में भी ऐसे लोग थे जो उसके लिए बचाव करने की हिम्मत रखते थे। उन्हें यह भी एहसास हुआ कि अगर क्यू यी मेंग और हुओ जिंग चेन को उनके परिवार के बड़े बुजुर्गों द्वारा हिरासत में नहीं लिया गया होता तो वे भी उनके खिलाफ खड़े होते, शायद मुख्य भूमिका भी निभा रहे होते। यांग ली टिंग ने कोई भावना नहीं दिखाई, बस सिर हिलाया और धैर्यपूर्वक कहा, मैं उसे आगे बढ़ने से रोकना चाहता हूं। यह सुनकर सभी के चेहरे खिल गए। डोंग किंग हान ने तेजी से पूछा, क्यों? यदि देवेश की सफलता को यहां जबरन रोक दिया गया तो उसकी खेती नष्ट हो सकती है, जिससे वह एक साधारण नश्वर व्यक्ति बन जाएगा। बादलों से नीचे की ओर गिरना, ऐसा झटका शायद कोई भी इसका सामना नहीं कर सका। यांग ली टिंग उदासीन बने रहे और उन्होंने धीरे से अपना सिर हिलाया। वह शैतान की प्रथाओं से भस्म हो गया है। एक बार जब वह अमर स्वर्गारोहण सीमा को तोड़ देगा तो वह अब वह व्यक्ति नहीं रहेगा जिसे आप एक बार जानते थे। बोलते समय उन्होंने ओल्ड डेमन पर अपनी उंगली उठाई और जारी रखा, मेरे आठ महान परिवार और इस दुनिया के दुष्ट राक्षस नश्वर दुश्मन हैं और ऐसे किसी भी विधर्मी को हमारे परिवारों से उभरने की अनुमति नहीं दी जा सकती है।
क्या यह सिर्फ सीनियर की अटकलें नहीं है? डोंग किंग हान ने पीछे न हटते हुए भौहें चढ़ा दी। बार बार पूछताछ किए जाने पर और किसी कनिष्ठ द्वारा भी यांगली टिंग अचानक दुखी हो गए और ठंडे स्वर में कहा, यह हम पुराने उस्तादों का अनुभव है। हमने पहले भी कई बार ऐसी चीजें होते देखी हैं। आठ महान परिवारों में ऐसा नहीं था कि किसी ने कभी भी दुष्ट साधना तकनीक का अध्ययन नहीं किया था, लेकिन ऐसे प्रत्येक व्यक्ति अपनी ताकत में वृद्धि के साथ धीरे धीरे अपने व्यक्तित्व में बदलाव का अनुभव करेंगे और अधिक से अधिक हिंसक, रक्त पिपासु और की ओर झुकेंगे। दुष्ट साधन भविष्य में होने वाली आपदाओं से बचने के लिए ऐसा कोई भी पात्र जो सामने आएगा उसे सीधे मार दिया जाएगा या बर्बाद कर दिया जाएगा। सिर्फ इसलिए कि यह पहले भी हो चुका है, इसका मतलब यह नहीं कि इस बार भी ऐसा ही होगा। डोंग किंग हान की भावनाएं स्पष्ट रूप से उबल रही थीं। ऐसे मनमाने कारण से ये आठ बूढ़े लोग वास्तव में इस महत्वपूर्ण क्षण में देवेश का गला घोंटना चाहते थे। वह इसे स्वीकार नहीं कर सका। यह बूढ़ा गुरु आपके साथ सिद्धांत पर बहस नहीं करेगा। आप मेरे फैसले पर सवाल उठाने के योग्य नहीं हैं। यांग ली टिंग का धैर्य अपनी सीमा तक पहुंच गया था। उसने अभी तक समझाने की जहमत उठाने का एकमात्र कारण यह था कि वह उन लोगों की वफादारी का सम्मान करता था जो इन लोगों ने देवेश को दिखाई थी। लेकिन अब छोटे लड़कों के एक समूह ने वास्तव में उसके सामने अपना मुंह चलाने की हिम्मत की, जिससे उसे अपने परिवार के सम्मान पर लगे दाग को साफ करने में देरी हुई, तो यांग ली टिंग कैसे नाराज नहीं हो सकते थे। जूनियर का दृढ़ विश्वास है कि भाई देवेश अपने दिल पर नियंत्रण रखेंगे और शैतान के रास्ते पर नहीं गिरेंगे, डोंग किंग हान चिल्लाया। हम भी उस पर विश्वास करते हैं, वो सिस्टर्स तुरंत गूंज उठी। हम भी विश्वास करते हैं। एक के बाद एक आवाजें गूंजी, जिससे देखने वाले सभी लोगों का सम्मान और प्रशंसा प्राप्त हुई। यहां तक कि यांग झाओ को भी इस समय हीनता की गहरी भावना महसूस हुई। उसने जितनी ताकतें इकट्ठी की थीं, वह देवेश की ताकतों से कई गुना ज्यादा थीं। हालांकि यांग झाओ को ऐसा महसूस हुआ कि अगर इस समय देवेश की जगह वह होता तो जो लोग उसके आसपास इकट्ठा हुए थे वे डोंग किंग हान, हू सिस्टर्स और देवेश के अन्य सभी सहयोगियों की तरह उसे आश्रय देने के लिए उतने दृढ़ नहीं होते। उनके और उनके सहयोगियों के बीच संबंध केवल आपसी हितों का था। दूसरी ओर जो लोग नौवे भाई का समर्थन कर रहे थे वे शुद्ध ईमानदारी, सच्चे दोस्तों के कारण ऐसा कर रहे थे जो ऐसी प्रतिकूल परिस्थितियों में भी उसका साथ नहीं छोड़ेंगे। यह जागरूकता उस पर हावी होने के बाद यांग झाओ का मुंह एक कड़वी मुस्कुराहट में बदल गया। उसने राक्षसी क्यूई में लिपटे बेहोश देवेश पर नजर डाली। उसकी आंखों में ईर्ष्यालु दृष्टि चमक रही थी। वह भी ऐसे साथियों की कामना करते थे। यहां तक कि यांग वेई ने भी भौहें सिकोड़ लीं और बोलना शुरू कर दिया, बड़े बुजुर्ग, अभी अभी भले ही नौवां भाई राक्षसी क्यूई से घिरा हुआ था, इस कनिष्ठ ने व्यक्तिगत रूप से देखा कि उसकी चेतना स्पष्ट थी और उसका आचरण नहीं बदला था। शायद यह वह जगह नहीं है जहां आप बोल सकें, यांगली टिंग ने स्पष्ट रूप से कहा। हाँ, यांग वेई असहाय होकर पीछे हट गए और चुप्पी साधे रहे। अगर सीनियर भाई देवेश की सफलता को रोकना चाहता है तो उसे पहले हमसे आगे निकलना होगा, डोंग किंग हान ने गहरी सांस ली और दृढ़ता से घोषणा की, जिससे उनके संकल्प की ताकत का पता चल गया। हालांकि वह बोलने वाले एकमात्र व्यक्ति थे, देवेश के सभी सहयोगियों के चेहरे पर ऐसे भाव थे जो चुपचाप उनके विचारों को जाहिर कर देते थे। भले ही वह हिल नहीं सकती थी या बोल नहीं सकती थी, फिर भी क्यू यी मेंग की खूबसूरत आंखों में इस मार्मिक दृश्य को देखकर आंसू आने लगे।
वो जिंग चेन को भी गर्व की एक अकथनीय भावना महसूस हुई क्योंकि उसका खून खौलने लगा था। ऐसी स्थिति में जिसे केवल एक मेंटिस द्वारा भागती हुई गाड़ी को रोकने की कोशिश के रूप में वर्णित किया जा सकता है, ऐसे दृढ़ संकल्प और बलिदान देने की इच्छा ने हुओ फैमिली यंग लॉर्ड को बहुत प्रभावित किया था। वह केवल यही चाहता था कि वह भी वहां इन लोगों के साथ खड़ा हो सके और निश्चित मृत्यु के सामने अपनी निडरता की जोशपूर्ण घोषणा कर सके। अपने इन सहयोगियों में शामिल होने के लिए आगे नहीं बढ़ पाने के बारे में सोचते हुए वो फैमिली यंग लॉर्ड को अचानक अपराध बोध की गहरी भावना महसूस हुई। सिर्फ तुम्हारे साथ? यांग ली टिंग ने धीरे से अपना सिर हिलाया। उसकी अभिव्यक्ति ठंडी और उदासीन थी। वह एक उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर थे। हालांकि उसके रास्ते में बहुत सारे लोग खड़े थे, लेकिन उनका रास्ता रोकने की कोशिश करना एक कल्पना के अलावा और कुछ नहीं था। यदि वे पर्याप्त नहीं हैं, तो यदि आप हमें भी जोड़ लें तो क्या होगा? एक तेज आवाज सुनाई दी और हवा के झोंके के साथ साथ आकृतियां तेजी से उड़ गईं। हांग हांग हाँ हाँ। सात लोग आसमान से उल्काओं की तरह गिरे। उनके उतरने पर एक हिंसक तूफान आ गया, जिससे डोंग किंग हान और अन्य लोगों के सामने एक कतार बन गई। इन सात नई आकृतियों को देखकर डोंग किंग हान की आंखें चमक उठीं। उसके सीने में जो जकड़न महसूस हुई वह कुछ हद तक कम हो गई। ये सात लोग कोई और नहीं बल्कि वे सात रक्त योद्धा थे जिन्हें विरासत युद्ध में भाग लेने से मना किया गया था, लेकिन जिन्होंने फिर भी देवेश के प्रति वफादारी की प्रतिज्ञा की थी। तू फेंग, क्यू गाओ यी, जियोशुन, लुओ है, यान लिंग जिन, वूजू और फू कांग सभी आए थे। इन सात रक्त योद्धाओं के आगमन ने डोंग किंग हान और देवेश के अन्य सहयोगियों को कुछ हद तक आराम करने की अनुमति दी। युवा पीढ़ी के केवल कुछ सदस्यों के साथ आठ महान परिवारों के उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा स्वामियों का सामना करते हुए वे स्पष्ट रूप से डरे हुए थे, लेकिन इन सात स्वामियों द्वारा एक स्टैंड लेने के बाद उन्हें अंततः महसूस हुआ कि उनके पास कुछ पूंजी है जिसके साथ वे प्रतिरोध कर सकते हैं। टैंग यू जियान तेजी से तू फेंग के पास पहुंचा। यिंग जिउ के अलावा जो इस समय लापता थी, शेष आठ रक्त योद्धा यहाँ एकत्र हुए थे। भले ही वे आठ above immortal ascension boundary masters का सामना कर रहे थे, फिर भी उन्होंने कोई डर नहीं दिखाया। आठ बनाम आठ। हालांकि संख्याएं समान थीं, फिर भी उनकी ताकत में अंतर बहुत बड़ा था। एक तरफ आठ महान परिवारों के बड़े बुजुर्ग थे जो सच्चे शिखर पर थे। दूसरी ओर उपस्थित आठ रक्त योद्धाओं में से केवल चार ही अमर स्वर्गारोहण सीमा के नौवें चरण तक पहुंचे थे, अन्य चार अभी भी आठवें चरण में थे। पागल तानाशाह रक्त कौशल। जिस क्षण तुफेंग और अन्य रक्त योद्धा पहुंचे, उन्होंने सीधे अपना तुरुप का पत्ता प्रदर्शित करने में संकोच नहीं किया। जैसे ही उनका रंग हल्का लाल हो गया, उनके शरीर से हिंसक ऊर्जा का उतार चढ़ाव तुरंत फूट पड़ा। उनकी प्रत्येक रक्त शक्ति तेजी से तीव्र हो गई। यांग झाओ और नीचे देख रहे किसान अवाक रह गए। सात रक्त योद्धाओं ने एक साथ अपने पागल तानाशाह रक्त कौशल का उपयोग किया। उनमें से किसने कभी इतना शानदार प्रदर्शन देखा था? रक्त योद्धा मजबूत शब्द का पर्याय थे। उनमें से प्रत्येक अनिवार्य रूप से अपने साथियों के बीच अजेय था, यहां तक कि अपने से अधिक उन्नत विरोधियों को हराने में भी सक्षम था। और मैं टायरेंट ब्लड स्केल उनकी अंतिम तकनीक थी जो आमतौर पर केवल के तहत उपयोग की जाती थी चरम परिस्थितियां।
यह कहा जा सकता है कि एक रक्त योद्धा को अपने पागल तानाशाह रक्त कौशल को सक्रिय करते देखना पहले से ही एक दुर्लभ घटना थी, लेकिन अब उनमें से सात ने वास्तव में एक साथ ऐसा किया था। इन सातों द्वारा अचानक इस निषिद्ध तकनीक को प्रदर्शित करने से उत्पन्न गति ने वोर सिटी को और अधिक अराजकता में डाल दिया। यहाँ तक कि अमर स्वर्गारोहण सीमा से ऊपर के आठ बूढ़े लोग भी थोड़े आश्चर्यचकित थे, उनमें से किसी ने भी घटनाओं के इस मोड़ की आशा नहीं की थी। अशिष्टता, यांगली टिंग ने दहाड़ते हुए कहा, क्या आप सभी अपनी पहचान भूल गए हैं? बड़े बुजुर्ग, हमारा अपराध क्षमा करें। तू फेंग का चेहरा लाल हो गया क्योंकि उसकी रक्त शक्ति बढ़ गई। उसने सम्मानपूर्वक उत्तर दिया, हालांकि आप यांग परिवार के एक बड़े बुजुर्ग हैं और हम सभी यांग परिवार के रक्त योद्धा हैं, क्योंकि एल्डर हॉल ने एक आदेश जारी किया था कि हमें सेवा करनी है छोटे भगवान, तो जरूरत के क्षण में उसकी रक्षा करना हमारे लिए स्वाभाविक है। क्या आपकी नजर में उसकी सुरक्षा परिवार की इज्जत से ज्यादा जरूरी है? यांग ली टिंग ने ठंडे स्वर में पूछा। जवाब में आठ रक्त योद्धाओं ने तुरंत सिर हिलाया। तांग यूजियान ने अपने विचार व्यक्त किए, ग्रैंड एल्डर, एल्डर हॉल के आदेश के अनुसार अब हम केवल लिटिल लॉर्ड के प्रति वफादार हैं, इसलिए जाहिर तौर पर उसकी सुरक्षा परिवार के सम्मान से ज्यादा महत्वपूर्ण है। यदि उसे कुछ हो जाता और हम चुपचाप बैठे रहते और कुछ नहीं करते तो हम अक्षम्य पाप के दोषी होंगे। ऐसे में हमें आज आपको नाराज करना ही होगा। हम केवल यही आशा करते हैं कि बड़े बुजुर्ग समझ सकें। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? यांगली टिंग बहुत गुस्से में थे और असंतोष से दहाड़ रहे थे। उनका चेहरा थोड़ा हिल रहा था। उनके रुतबे और ताकत के चलते कभी किसी ने उनकी अवज्ञा करने की हिम्मत नहीं की। यांग परिवार के रक्त योद्धा यांग परिवार का एक सुनहरा प्रतीक थे, जो वफादारी का पर्याय थे। फिर भी आज आठ रक्त योद्धा, जिन्हें हमेशा यांग परिवार के दाहिने हाथ के रूप में सम्मानित किया गया था, उसके खिलाफ लड़ने के लिए तैयार थे, भले ही इसके लिए उन्हें अपनी जान गंवानी पड़े। जिंदगियां। इतना ही नहीं, उन्होंने जनता के सामने खुलेआम अपने इरादे घोषित कर दिए थे। यांगली टिंग को अचानक महसूस हुआ कि उनका अधिकार और महिमा धूमिल हो गई है। मूर्खता, वह बूढ़ा व्यक्ति जो पहले यांगली टिंग को अभिनय के लिए उकसा रहा था, वह इन रक्त योद्धाओं के रवैये से काफी असंतुष्ट लग रहा था। उनके विचार में Yang family blood warrior hall के स्वामी मजबूत और वफादार माने जाते थे, फिर भी इस स्थिति में वे जिद्दी बेवकूफों के समान प्रतीत होते थे। हमारा अनादरपूर्वक कार्य करने का कोई इरादा नहीं है, लेकिन यदि वरिष्ठ लोग लिटिल लॉर्ड के विरुद्ध कार्य करना चाहते हैं तो हम आपको रोक देंगे। तू फेंग ने अपने सामने आठ बूढ़ों को देखा और धीरे से अपना सिर हिलाया। आप में से आठ मिलकर भी इस बुजुर्ग को रोकने के योग्य नहीं हैं, यांगली टिंग ने जोरदार ढंग से घोषणा की। ऐसा प्रतीत होता है कि वह यांग परिवार के सम्मान से अपमान को मिटाने के लिए दृढ़ थे, चाहे किसी ने भी उनका विरोध किया हो। क्या होगा अगर आप इस बूढ़े मास्टर को भी गिने? एक शांत आवाज अचानक गूंजी, जो दूर से आती हुई प्रतीत हो रही थी, लेकिन साथ ही सबके कानों के ठीक बगल से गुजर रही थी। इस आवाज को सुनकर आठ अमर उद्गम सीमाएं अपना सिर घुमाने और ध्वनि के स्रोत की ओर देखने से खुद को रोक नहीं सकीं।
अंधेरे में उन्हें ऐसा लग रहा था कि एक व्यक्ति लापरवाही से हवा में टहल रहा है, लगभग ऐसा जैसे वह आराम की सैर के लिए निकला हो, उसकी अभिव्यक्ति शांति का प्रतीक थी। ऐसा नहीं लग रहा था कि वह बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, लेकिन अपने केवल तीन हल्के कदमों में वह सीधे उनके सामने आ चुका था और चाहे यह जानबूझकर या अनजाने में था, वह जिस स्थान पर खड़ा था वह आठ एबव इमोर्टल से थोड़ा ऊंचा था। Ascension boundary masters. वहां तैरते हुए उनकी अभिव्यक्ति शांत और संयमित रही, मानो इन आठ शिखर गुरुओं को नीचे देखना स्वाभाविक था। यांग ली टिंग और अन्य बड़े बुजुर्गों के चेहरे पर गंभीर भाव थे और उन्होंने मेंग वू या को घूर कर देखा, उनकी भौहें धीरे धीरे सिकुड़ रही थीं। हालांकि उनके सामने वाले व्यक्ति के पास केवल peak immortal ascension boundary cultivation थी, लेकिन उन सभी आठों को लगा कि वह सरल नहीं है। यहां तक पहुंचने के लिए उसने जो कदम उठाए थे, वे भी उन्हें एक गहन रहस्य से भरे हुए लग रहे थे। इस रहस्यमय अनुभूति को उन आठों के लिए भी समझना मुश्किल था, समझना तो दूर की बात है। पीक इमोर्टल असेंशन सीमा पर एक कृषक को मार्शल दाओ की इतनी गहरी समझ कैसे हो सकती है? प्रत्येक महानुभाव आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके। आठ बूढ़े लोग मेंग वुया के अस्तित्व से अच्छी तरह परिचित थे। आखिरकार वह कुछ समय पहले वोर सिटी में आया था, लेकिन उसके बारे में वे केवल एक और बात जानते थे कि वह अपनी खेती पर ध्यान केंद्रित करने में संतुष्ट था और जब तक बिल्कुल आवश्यक न हो हस्तक्षेप नहीं करता था। उन सभी ने सोचा था कि वह सिर्फ एक साधारण peak immortal ascension boundary cultivator था, लेकिन अब आठ उपरोक्त अमर असेंशन मास्टर्स को एहसास हुआ कि यह पीक इमोर्टल असेंशन सीमा सामान्य नहीं थी। उसका सामना करते हुए यहां तक कि यांग ली टिंग जैसे चरित्र ने भी अपने दिल की गहराई से संकट और दबाव की भावना महसूस की। उसकी प्रवृत्ति उसे चिल्ला रही थी कि अकेले वह इस बूढ़े व्यक्ति का प्रतिद्वंद्वी बनने के योग्य नहीं था। वहां यह बूढ़ा स्वामी भी है। इस बार एक और आवाज गूंजी। आठ महान परिवारों के अमर स्वर्गारोहण सीमा से ऊपर के स्वामी अपने आश्चर्य को छिपाने में असमर्थ थे। वे अभी भी मेंग वुया के बारे में जानते थे। आखिरकार उनमें से आठ नियमित रूप से अपनी शक्तिशाली दिव्य इंद्रियों से वोर सिटी के हर कोने को स्कैन करते थे और स्वाभाविक रूप से उसकी आभा का पता लगा लेते थे। हालांकि यह नवागंतुक जिसने अभी अभी बात की थी, ऐसा लग रहा था जैसे वह हवा से प्रकट हुआ हो। उसकी आभा का जरा भी अंश उजागर नहीं हुआ था। यदि उसने खुद को दिखाने की पहल नहीं की होती तो संभवतः आठ बड़े बुजुर्गों ने उस पर कभी ध्यान नहीं दिया होता। उनकी धारणाओं से पूरी तरह छिपने में सक्षम होने के कारण इस व्यक्ति की खेती के बारे में अनुमान लगाने की कोई आवश्यकता नहीं थी। एक उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा मास्टर। उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा पर केवल कोई ही व्यक्ति ऐसा कर सकता है। उपरोक्त अमर असेंशन सीमा का एक मास्टर वास्तव में इस पूरे समय वोर सिटी के अंदर छिपा हुआ था। यदि इस व्यक्ति के पास वोर सिटी में एकत्र हुए युवा पीढ़ी के सदस्यों के प्रति कोई दुर्भावनापूर्ण इरादे थे तो परिणाम कुछ ऐसे होंगे कि सभी आठ महान बुजुर्गों को तुरंत पसीना आ जाएगा। सौभाग्य से ऐसा प्रतीत होता है कि उसका कोई दुर्भावनापूर्ण इरादा नहीं था।
इस नई आवाज के स्रोत की ओर देखते हुए आठ बड़े बुजुर्गों ने शुद्ध सफेद दाढ़ी और विद्वान स्वभाव वाले एक बूढ़े व्यक्ति को मेंगवू या की तरह दूर से उनकी ओर आते देखा, जिससे उनके दिलों में कोई छोटी परेशानी नहीं हुई। आठों महान बुजुर्गों को सबसे अधिक चिंता इस बात की थी कि इस नवागंतुक के कदमों में मेंगवू या जैसा ही रहस्यवाद समाहित था, हालांकि उतना गहरा नहीं था। वह आदमी मेंगवू या से लगभग एक दर्जन कदम की दूरी पर रुका और उसकी ओर देखकर मुस्कुराया। कोषाध्यक्ष मेंग ने सिर हिलाते हुए उसकी ओर व्यंग्यपूर्वक मुस्कुराते हुए कहा, मुझे पहले से ही पता था कि आप वोर सिटी में थे। क्या आप आखिरकार आगे आने से खुद को रोक नहीं पाए? बूढ़े व्यक्ति ने हल्के से हंसते हुए माफी मांगी, बहुत धन्यवाद भाई मेंग। इस बार मुझे आपको इन मुद्दों से परेशान करना पड़ा क्योंकि मेरे लिए उपस्थित होना सुविधाजनक नहीं था। मुझे पता है, मेंग वुहा ने थोड़ा सिर हिलाया। मैं इतने सालों तक मेरे साथ मार्शल दाव पर चर्चा करने के लिए भाई मेंग को भी ईमानदारी से धन्यवाद देना चाहता हूँ। जब से मैं आगे बढ़ा हूँ, कई प्रश्न जिन्हें मैं समझ नहीं पाया हूँ, वे स्पष्ट हो गए हैं, जैसे कि मुझे आत्मज्ञान प्राप्त हो गया है। कोई जरूरत नहीं है, मेंग वू या ने संयम से मुस्कुराते हुए कहा, हम दोनों के बीच विनम्र होने की कोई जरूरत नहीं है। इन दो बूढ़ों को पूरी तरह से नजरअंदाज करते हुए और इसके बजाय अपने स्वयं के लघु पुनर्मिलन को आयोजित करते हुए एक दूसरे के साथ लापरवाही से बातचीत करते हुए देखकर आठ महान परिवारों के ऊपर अमर असेंशन सीमा के स्वामी के चेहरे अचानक कुछ बदसूरत हो गए। इस तरह के व्यवहार से साफ पता चलता है कि ये दोनों उन्हें अपनी नजरों में नहीं रखते। हालांकि उनके दिल में उन्हें गुस्सा आ रहा था, लेकिन दोनों के बीच इस छोटी सी बातचीत से आठ बूढ़ों ने कुछ असामान्य भी सुना। ये दोनों पुराने परिचित, संभवतः मित्र होने चाहिए, लेकिन above immortal ascension boundary master वास्तव में मेंग वू या के प्रति विनम्र और सम्मानजनक व्यवहार करते दिखे, जैसे कि मेंग वू या जूनियर के बजाय वरिष्ठ थे। वास्तव में क्या हो रहा था? क्या मेंग वू या सचमुच बड़ी विशेषज्ञ थी? उसके पास ऐसी कौन सी योग्यताएं और कौशल हैं जिसने उसे पूर्व के साथ मार्शल दांव पर चर्चा करने की अनुमति दी, यहां तक कि उसे उसके मार्गदर्शन के लिए ईमानदारी से धन्यवाद देने के लिए भी प्रेरित किया। इसके अलावा मेंग वू या ने अनिवार्य रूप से इस धन्यवाद को हल्के में ले लिया था, जैसे कि चीजें इसी तरह होनी चाहिए। सभी आठ बड़े बुजुर्ग भ्रमित होने से खुद को नहीं रोक सके। क्या हम दो साहबों के नाम जान सकते हैं? क्यों दाओ रेन ने गंभीर भाव से पूछा। हालांकि उन्होंने तय कर लिया था कि इन दोनों लोगों का यहाँ कोई दुर्भावनापूर्ण इरादा नहीं था और वे केवल देवेश की रक्षा के लिए आए थे, लेकिन ऐसे शक्तिशाली आकाओं का सामना करते हुए वे उनकी पहचान और पृष्ठभूमि भी जानना चाहते थे। मेंग वू या ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, high heaven pavilion contribution hall के कोषाध्यक्ष मेंग वू या। इस आत्मपरिचय से उन सभी लोगों के चेहरे खिल गए जो मेंग वू या को नहीं जानते थे। योगदान हॉल कोषाध्यक्ष। एक मामूली दुकानदार के पास वास्तव में इतनी गहरी गति और साधना थी। क्या हाई हेवन पैवेलियन वास्तव में छिपे हुए ड्रैगन और झुके हुए बाघों से भरा एक संप्रदाय था? और आप एक गहरी सांस लेते हुए क्यू दाओ रेन ने अपना ध्यान दूसरे बूढ़े व्यक्ति की ओर लगाया। जवाब में उस आदमी ने हल्के से सिर हिलाया, हाई हेवन पवेलियन संप्रदाय मास्टर लिंग ताइजू। आठ महान परिवारों के उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स की अभिव्यक्तियां इस नाम पर मौलिक रूप से बदल गईं। उच्च स्वर्ग मंडप संप्रदाय मास्टर लिंग ताइजू।
यह व्यक्ति एक तुच्छ द्वितीय श्रेणी संप्रदाय में पैदा हुआ था, लेकिन फिर भी उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा को तोड़ने में सक्षम था। महान हान राजवंश के पूरे इतिहास में वह वास्तव में एक अद्वितीय व्यक्ति थे। इससे पहले कभी भी उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर्स किसी द्वितीय श्रेणी संप्रदाय से प्रकट नहीं हुए थे। यहाँ तक कि लू परिवार की अमर उद्गम सीमा से ऊपर लूसी भी इस दायरे में तब ही पहुंच पाया था जब लू परिवार प्रथम श्रेणी के परिवार की श्रेणी में पहुंच गया था और उसकी पदोन्नति बड़े पैमाने पर क्यू परिवार के मार्गदर्शन और समर्थन के कारण हुई थी। अन्यथा लूसी के लिए अपनी वर्तमान खेती तक पहुंचना असंभव होता। लिंग ताई जू यह नाम पौराणिक था, उस समय एक जीवित किंवदंती थी। इसके अलावा उनके पास उनसे भी अधिक प्रसिद्ध एक प्रशिक्षु था। उनका दूसरा प्रशिक्षु अब एशग्रे क्लाउड इविल लैंड का दानव भगवान था। वह व्यक्ति जिसका दस हजार किलोमीटर व्यास वाली भूमि पर पूरा नियंत्रण था और जिसने छह महान दुष्ट राजाओं का गुर्गा बना लिया था। दानव भगवान के क्रोध का सामना करते हुए स्वर्ग और पृथ्वी फीके पड़ गए और इस दुनिया की आत्माएं हिल गईं। इसलिए जब लिंग ताईजू ने अपने नाम की घोषणा की तो आठों बड़े बुजुर्ग अचानक कुछ घबरा गए, खासकर क्यू दाओरेन। उनके क्यू परिवार ने ही हाई हेवन पवेलियन के खिलाफ पहले धर्मयुद्ध का नेतृत्व किया था और बाद में उन्होंने ही इसे जमींदोज कर दिया था। अब उच्च स्वर्ग मंडप से संप्रदाय मास्टर यहाँ प्रकट हुए थे। शायद वह हिसाब बराबर करने की कोशिश करेगा। यदि वास्तव में उनके बीच लड़ाई छिड़ जाती तो वोर सिटी संभवतः नष्ट हो जाती। हालांकि आठ बूढ़े लोग यह समझ नहीं पाए कि भले ही लिंग ताई जू हाल ही में वहां से गुजरा था, फिर भी मार्शल दाओ में उसकी अंतर्दृष्टि उनकी तुलना में अधिक गहरी कैसे लग रही थी। यदि ऐसा नहीं होता तो वे अब तक लिंग ताई जू के अस्तित्व पर ध्यान कैसे नहीं दे पाते। उनमें से प्रत्येक कम से कम पचास साल पहले उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा तक पहुंच गया था। पिछले पांच दशकों में यह नहीं कहा जा सकता कि उनकी ताकत में सुधार नहीं हुआ है, लेकिन लिंग ताई जू की तुलना में उनकी प्रगति की दर लगभग नगण्य थी। उस पुरुष ने यह कैसे किया? तो यह भाई लिंग है। क्यू डाओ रेन ने जल्दी से अपने भटके हुए विचारों को एकत्र किया और धीरे से सिर हिलाया। मैं काफी समय से आपसे मिलने का इंतजार कर रहा था। तुम बहुत दयालु हो। लिंग ताई जू शांति से मुस्कुराई, गलती ढूंढने का कोई मतलब नहीं दिखाया, इसके बजाय एक ईमानदार विनम्र रवैया दिखाया। अगर हमें वास्तव में हमारी उम्र पर चर्चा करनी है तो आप सभी को इसके वरिष्ठ होना चाहिए। भाई के रूप में संबोधित किया जाना पहले से ही एक बड़ा सम्मान है। यह वाला। लिंग ताई जू की मुद्रा देखकर आठ महान परिवारों के बूढ़े लोगों ने भी थोड़ा आराम किया। मोटे बूढ़े व्यक्ति ने मुस्कुराते हुए कहा, भाई लिंग बहुत विनम्र है। जो लोग उपरोक्त अमर स्वर्गारोहण सीमा तक पहुंच गए हैं उन्हें इस पर बहस नहीं करनी चाहिए। वरिष्ठता हम में से हर कोई सहकर्मी है, यहाँ तक कि हमारे बीच की पीढ़ियां भी काफी अव्यवस्थित हैं। वास्तव में किसी ने प्रतिध्वनि की। कुछ शब्दों के बाद माहौल अचानक काफी शांत हो गया। भाई लिंग के पास इस समय उपस्थित होने का क्या कारण है? यांगली टिंग ने अभी भी अपनी ठंडी अभिव्यक्ति बनाए रखी और एक प्रश्न पूछा जिसका उत्तर वह जानता था। स्वाभाविक रूप से मैं इस छोटे बच्चे के लिए आया हूं। लिंग ताई जू मुस्कुराई और देवेश की ओर इशारा किया। चाहे कुछ भी हो, मैं अभी भी तकनीकी रूप से उनका ग्रैंड मास्टर हूं और मेरा ग्रैंड शिष्य अमर असेंशन सीमा की सफलता में ऐसे महत्वपूर्ण क्षण में है।
जाहिर है, मुझे उनका समर्थन करते दिखना चाहिए। आप उसकी रक्षा करने का इरादा रखते हैं? मैं करता हूं, लिंग ताई जू ने हल्के से सिर हिलाया। यांग ली टिंग को अचानक महसूस हुआ कि चीजें थोड़ी परेशानी भरी हो गई हैं। लिंग ताई जू एक वास्तविक अमर उद्गम सीमा मास्टर था। मेंग वू या के पास उसके बारे में एक अजीब डराने वाली आभा थी। ओल्ड डेमन की राक्षसी क्यूई असामान्य थी और आठ रक्त योद्धाओं ने अपने पागल तानाशाह रक्त कौशल को सक्रिय कर दिया था। इस समूह की शक्ति थी ऐसा कुछ नहीं जिसे वह अब और अनदेखा कर सके। एक अमर उद्गम सीमा नौवें चरण का रक्त योद्धा अपने पागल तानाशाह रक्त कौशल को सक्रिय करने के बाद एक उपरोक्त अमर उद्गम सीमा कल्टीवेटर के साथ कुछ चालों का आदान प्रदान कर सकता है, इसलिए इन आठ रक्त योद्धाओं की ताकत को कम नहीं आंका जा सकता है। लिंग ताई जू की ताकत कहने की जरूरत नहीं है। यांग ली टिंग ने अनुमान लगाया कि अगर उसे आमने सामने उसका सामना करना पड़ा तो संभवतः वह खुद को नुकसान में पाएगा। जहां तक मेंग वू या की बात है, वह और भी अधिक समझ से परे था। यांग ली टिंग को यह भी पता नहीं था कि उसकी युद्ध प्रभावशीलता का मूल्यांकन कैसे किया जाए, और सबसे बढ़कर ओल्ड डेमन अभी भी किनारे से देख रहा था। यह संघर्ष उसकी जीत की संभावना कम थी, और अगर वह किसी तरह जीत भी सका तो वोर सिटी और उसके सभी निवासी संभवतः इस प्रक्रिया में नष्ट हो जाएंगे। यांग ली टिंग की तेज आंखें थोड़ी संकुचित हो गईं क्योंकि उसने देवेश को घेरे हुए गहरे अंधेरे की ओर अपनी नजर डाली। वह समझ नहीं पा रहा था कि उसके परिवार का यह छोटा लड़का वास्तव में इतने सारे शक्तिशाली मालिकों को अपनी बात कहने और आश्रय देने के लिए कैसे इकट्ठा कर सकता है। भाइयों, क्या आप मेरा सुझाव सुन सकते हैं? लिंग ताई जू ने अचानक कहा। कृपया भाई लिंग, क्यों दाओ रेन ने विनम्रता से उत्तर दिया। लिंग ताई जू पहले से ही अमर असेंशन सीमा से ऊपर का कृषक था, इसलिए वे अब उस पर प्रभुत्व स्थापित करने के लिए अपनी स्थिति का उपयोग नहीं कर सकते थे। केवल अपनी साधना के आधार पर लिंग ताई जू उनके साथ समान रूप से बात करने के लिए योग्य था। साथ ही भाइयों, आप उसे अमर स्वर्गारोहण सीमा में घुसने से रोकना चाहते हैं क्योंकि आपको डर है कि जैसे जैसे वह ताकत हासिल करेगा उसका दिल भ्रष्ट हो जाएगा और वह शैतान के रास्ते पर गिर जाएगा। हाँ। आठ बूढ़ों ने लिंग ताई जू के अनुमान की पुष्टि में सिर हिलाया। उनके बेझिझक सिर हिलाते देखकर ओल्ड डेमन असंतोष से खर्राटे लेने से खुद को नहीं रोक सका और बड़बड़ाने लगा। जो लोग अपनी ताकत को नियंत्रित नहीं कर सकते और इसके बजाय इसके गुलाम बन जाते हैं, वे असली राक्षस हैं। राक्षसी गुप्त कला को विकसित करने से क्या फर्क पड़ता है? राक्षसी क्यूई का उपयोग करने वाले व्यक्ति में क्या खराबी है? यह सब सत्ता हासिल करने का एक तरीका मात्र है। प्रत्येक कृषक अपनी शक्ति अलग अलग प्रकार से अर्जित करता है। यह घोषणा करना कि केवल आपकी साधना पद्धति ही सही है, जबकि दूसरों को नकारना अज्ञानी मूर्खों की पहचान है। जोर से बोलो। श्री लिंग किसी अज्ञात बिंदु पर उसके पास पहुंचकर ओल्ड डेमन को चिढ़ाते हुए बोला, यदि आप केवल इस तरह फुसफुसाते हैं तो वे आपको नहीं सुनेंगे। उसकी आवाज में चंचलता सुनकर ओल्ड डेमन ने शुई लिंग की ओर देखा और मुस्कुराया, छोटी लड़की, तुम्हें इस बूढ़े मास्टर के साथ गेम खेलने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। यह मत सोचो कि मैं तुम्हारी असली उत्पत्ति नहीं जानता। इस कथन से चौंककर शुई लिंग यह पूछने से खुद को नहीं रोक सकी, क्या आप वास्तव में जानते हैं? अरे, यह बूढ़ा मास्टर निश्चित रूप से जानता है। न केवल यह बूढ़ा मालिक जानता है, वह बूढ़ा भूत मेंगवू या भी जानता है।
आखिरकार हम सब एक ही आकाश से आए हैं। बूढ़े दानव ने गुर्राया, उसकी अभिव्यक्ति में गर्व की झलक झलक रही थी। शुई लिंग की आंखों में अचानक एक तेज रोशनी चमक उठी। ओल्ड डेमन की बाह पकड़ते हुए उसकी अभिव्यक्ति असीम कड़वाहट और याचना से भरी हुई थी और वह आधी आंसू भरी आधी खुशी से पूछ रही थी, सीनियर, क्या आप जानते हैं कि वापस कैसे जाना है? बूढ़े दानव ने धीरे से उसकी ओर देखा और बुरी तरह मुस्कुराया, क्यों, तुम्हें वापसी का रास्ता नहीं पता? एन, मैं काफी समय से यहाँ फंसा हुआ हूँ और अभी तक वापस लौटने का कोई रास्ता नहीं ढूंढ पाया हूँ। वरिष्ठ, यदि आप जानते हैं तो क्या आप कृपया मुझे बता सकते हैं? उसकी हताशा देखकर ओल्ड डेमन जोर से हंसा। उसकी तीखी आवाज शुई लिंग के लिए बेहद अखरने वाली थी, लेकिन चाहे वह कितनी भी असहज महसूस करती हो, फिर भी उसने दयनीय अभिव्यक्ति दिखाने और सहानुभूति के लिए प्रार्थना करने की पूरी कोशिश की। मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, बूढ़े दानव ने अचानक अपनी हंसी रोक दी और लापरवाही से घोषणा की। निराशा में चिल्लाने से पहले शुई लिंग एक पल के लिए ठिठक गई, क्यों नहीं? जवाब में ओल्ड डेमन ने बस अपने कंधे उचकाए, क्योंकि इस बूढ़े मास्टर को यंग मास्टर के लिए इंतजार करना होगा। उसके लिए इंतजार। शुई लिंग ने नजर डाली, क्या आपको लगता है कि वह इस दुनिया की बेड़ियों को तोड़ सकता है? ओल्ड डेमन ने तिरस्कारपूर्वक कहा, यदि यंग मास्टर नहीं कर सकता तो कोई भी नहीं कर सकता। देवेश की ओर देखते ही शुई लिंग की अभिव्यक्ति कुछ गंभीर हो गई। काफी देर के बाद उसने धीरे से सिर हिलाया और फुसफुसाते हुए कहा, अगर यह वह है तो वह वास्तव में सक्षम हो सकता है। अगर मेरा अनुमान सही है तो कम से कम तीन साल और अधिकतम दस साल में यंग मास्टर निश्चित रूप से उस तक पहुंचने में सक्षम होगा। ओल्ड डेमन ने घोषणा की, आत्मविश्वास से भरपूर और देवेश के भविष्य के लिए उम्मीदों से भरा हुआ। दूसरी ओर शुई लिंग की अभिव्यक्ति काली पड़ गई, वह खुद को शिकायत करने से नहीं रोक पाई। इतनी देर। यदि आप वापस जाना चाहते हैं तो आपको इंतजार करना होगा, लेकिन यंग मास्टर आपको अपने साथ लाने के लिए तैयार होंगे या नहीं, यह यह बूढ़ा मास्टर नहीं बता सकता। आखिरकार आप दोनों के रिश्ते वास्तव में सबसे अच्छे नहीं हैं। युवा मास्टर, वह वह काफी प्रतिशोधी है। बूढ़े दानव ने शुई लिंग की ओर देखा और धीरे से अपना सिर हिलाया। शुई लिंग ने इसके बारे में ध्यान से सोचा और वास्तव में महसूस किया कि उस आदमी के ठंडे दिल और क्रूर व्यक्तित्व के साथ वह शायद दया या दया के कारण उसे अपने साथ नहीं ले जाएगा। तो उसने तुरंत विनम्रता से अपनी मुट्ठियां पकड़ लीं और सम्मानपूर्वक पूछा, जूनियर को उम्मीद है कि सीनियर अपना मार्गदर्शन दे सकते हैं। बूढ़े दानव ने सिर हिलाने से पहले एक बार फिर हंसते हुए कहा, अच्छा, क्यों नहीं? अचानक अपनी आवाज धीमी करते हुए और गंभीर होते हुए ओल्ड डेमन ने आगे कहा, यद्यपि यंग मास्टर गहरी द्वेष रखता है और वह ऐसा व्यक्ति है जो किसी भी मामूली बात का बदला जरूर लेगा, वह ऐसा व्यक्ति भी है जो अपने दोस्तों के प्रति बेहद वफादार है। आप इतने समय से वोर सिटी में हैं और उसे देख रहे हैं, इसलिए आपको अब तक उसके स्वभाव को समझ लेना चाहिए। शुई लिंग ने हल्के से सिर हिलाया और उसकी आंखें चमक उठीं। यह घटना एक आदर्श उदाहरण थी।
हालाँकि वह सारी बारीकियों को नहीं जानती थी, शुई लिंग को इस बात का काफी अच्छा अंदाजा था कि क्या हुआ था। यह सब इसलिए था क्योंकि हाई हेवन पवेलियन का एक शिष्य घायल हो गया था। जियांग चू को मारने में उसकी मदद पाने के लिए देवेश ने उसे सोल बाइंडिंग कर्स गुड़िया लौटाने में भी संकोच नहीं किया। इससे पता चलता है कि वह बेहद दृढ़ चरित्र का व्यक्ति था, अपने दुश्मनों के प्रति क्रूर था लेकिन अपने दोस्तों के प्रति उदार था। चूँकि आप समझते हैं, आपको पता होना चाहिए कि क्या करना है, है ना? बूढ़े दानव ने उसकी ओर अर्थपूर्ण दृष्टि से देखा। शुई लिंग की भौह थोड़ी सी हिली, लेकिन उसने तुरंत सिर हिलाया, मुझे पता है। मुझे उसे एक दोस्त के रूप में देखना होगा। जब तक उसकी उससे दोस्ती हो जाती, उसे उसके उसे साथ ले जाए बिना चले जाने की चिंता नहीं होती। हे हे, ओल्ड डेमन ने मुस्कुराते हुए कहा, यंग मास्टर हमेशा महिलाओं, विशेषकर खूबसूरत महिलाओं के प्रति दयालु रहे हैं और आपको इस संबंध में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। आपकी उत्पत्ति को ध्यान में रखते हुए आप यंग मास्टर के लिए एक अच्छा साथी बन सकते हैं। खैर, कड़ी मेहनत करो। शुई लिंग का चेहरा तुरंत लाल हो गया और उसने जोर से आपत्ति जताई, आप क्या बकवास कर रहे हैं? यह देहाती लड़का मेरे योग्य कैसे हो सकता है? बूढ़ा दानव क्रोधित नहीं हुआ, बल्कि उसने उपहास करते हुए कहा, दस वर्षों के बाद तुम अब ऐसा कहने के योग्य नहीं रहोगे। शुई लिंग स्तब्ध थी। ऐसा महसूस हो रहा था कि ओल्ड डेमन देवेश के बारे में बहुत अधिक आशावादी था। यह महसूस करते हुए कि आगे कोई भी बहस व्यर्थ थी, उसने अपनी जीभ पर काबू पा लिया क्योंकि उसने देवेश के साथ अच्छे संबंध बनाने का मन बना लिया था। जैसे ही दोनों बात कर रहे थे, थोड़ी दूरी पर above immortal ascension boundary masters भी अपनी चर्चा कर रहे थे। लिंग ताई जू ने कहा, इस लिंग की राय में भले ही वह अमर असेंशन सीमा को तोड़ता है, उसके दिल पर असर नहीं होना चाहिए। आप ऐसा क्यों मानते हैं? यांग ली टिंग ने ठंडी आवाज में कहा, क्योंकि वह मेरी देखरेख में बड़ा हुआ, मैं उसे आप में से किसी से भी बेहतर जानता हूं। लिंग ताई जू थोड़ा मुस्कुराया, वह दूसरों से अलग था और उसने एक बार देवेश से भी बात की थी जब वह अपनी राक्षसी क्यूई के बारे में ऐसी ही स्थिति में था, इसलिए वह अपने विश्लेषण के बारे में काफी आश्वस्त था। भाई लिंग जो कहते हैं उसमें कुछ दम है। क्यू डाओ रेन ने अपनी दाढ़ी को सहलाते हुए धीरे से सिर हिलाया और एक पल के लिए सोचा, लेकिन क्या होगा अगर चीजें आपकी उम्मीद के मुताबिक विकसित नहीं हुई? अगर वास्तव में ऐसा होता है तो साथी भाइयों को कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं होगी। यह लिंग व्यक्तिगत रूप से मामलों को संभालेगा। लिंग ताई जू ने शांति से लेकिन दृढ़ता से घोषणा की। उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी धीमी हो गई। मैंने पहले ही अपने संप्रदाय में एक बार ऐसी स्थिति होने दी है, यह दूसरी बार बिल्कुल नहीं होगा। आठ महान परिवारों के बड़े बुजुर्ग अपनी भौहें सिकोड़ने से नहीं रोक सके, यह जानते हुए कि लिंग ताई जू वर्तमान दानव भगवान का जिक्र कर रहे थे और कुछ हद तक उनकी वर्तमान भावनाओं को समझ रहे थे। ऐसे में साथी भाइयों, थोड़ी देर प्रतीक्षा क्यों न करें? लिंग ताई जू ने आठ बूढ़ों को प्रस्ताव दिया। अच्छा, यांग ली टिंग ने मौजूदा मामले पर ध्यान केंद्रित करते हुए कहा, हम वैसा ही करेंगे जैसा भाई लिंग सुझाव देंगे। हालाँकि उसके टूटने के बाद यदि उसका स्वभाव वास्तव में बदल जाता है तो हम भाई लिंग को कार्रवाई करने के लिए परेशान करेंगे। निश्चिंत रहें, अगर ऐसी स्थिति हुई तो मैं व्यक्तिगत रूप से उनकी खेती को खत्म कर दूंगा।
मान गया। मैं भी उसकी जान नहीं लेना चाहता। यांग ली टिंग ने खर्राटे लिए और अन्य सात बूढ़ों के साथ चुपचाप इंतजार किया, अब और कुछ नहीं कहा। भले ही देवेश का स्वभाव आगे बढ़ने के बाद वास्तव में बदल गया हो, फिर भी वह केवल अमर असेंशन फर्स्ट स्टेज कल्टीवेटर ही होगा। यहाँ इतने सारे शीर्ष स्तर के मास्टरों के साथ क्या वह संभवतः बच सकता है? इसलिए कोई कारण नहीं था कि वे थोड़ी देर रुककर न देख सकें। दूसरी तरफ लिंग ताई जू ने धीरे से अपना सिर हिलाया, उसके चेहरे पर तनाव का कोई निशान नहीं था। जाहिर है उसे देवेश पर पूरा भरोसा था और उसे इसकी चिंता नहीं थी कि उसके साथ किसी तरह की दुर्घटना होगी। दोनों पक्षों के बीच एक समझौते पर पहुंचने के साथ ब्लड वॉरियर्स और डोंग किंग हान सहित देवेश के पक्ष के सभी लोग जो आठ ग्रैंड एल्डर्स के खिलाफ मुकाबला कर रहे थे, राहत की सांस लेने में मदद नहीं कर सके। जैसे ही तनाव कम हुआ, उन सभी को अचानक एहसास हुआ कि वे ठंडे पसीने से लथपथ थे और अनजाने में कांप रहे थे। उपरोक्त अमर असेंशन बाउंड्री मास्टर को चुनौती देना ऐसा कुछ था जिसके बारे में उनमें से किसी ने पहले कभी नहीं सोचा था, लेकिन आज उन्होंने वास्तव में बिना किसी हिचकिचाहट के ऐसा किया था। लिंग ताई जू और मेंग वू या दोनों इन लोगों की ओर मुड़े और हल्के से सिर हिलाया। भीड़ ने जल्दी से धन्यवाद में सम्मानपूर्वक अपनी मुट्ठी बंद कर ली। क्यू दाओ रेन ने क्यू यी मेंग को उसके बंधन से मुक्त कर दिया, जैसा कि हुओ परिवार के ग्रैंड एल्डर ने हुओ जिंग चेन के साथ किया था। दोनों युवा नेता तुरंत अपने अपने शिविरों में लौट आए, कुछ निर्देश जारी किए और सभी को पीछे जाकर खड़े होने की अनुमति दी। यांग झाओ के सहयोगी भी स्थिति का निरीक्षण करने के लिए काफी दूरी तक पीछे हट गए। एक क्षण बाद केवल देवेश, लिंग ताईजू, मेंग वुया और आठ महान परिवारों के अमर असेंशन मास्टर्स बचे थे। सभी दर्शक अभी अभी हुई बातचीत पर अपना ध्यान केंद्रित कर रहे थे और किसी ने भी देवेश पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया था। हालांकि अब चीजें सुलझने के बाद सभी की निगाहें एक बार फिर उस पर केंद्रित हो गईं और तुरंत पता चला कि विश्व ऊर्जा बपतिस्मा और भी अधिक भयानक डिग्री तक पहुंच गया था। विश्व ऊर्जा की एक बड़ी मात्रा अब लगातार देवेश की ओर बढ़ रही थी। ऊर्जा की यह धार सबसे मजबूत peak immortal ascension boundary master को भी परेशान करने के लिए पर्याप्त थी, लेकिन देवेश अभी भी काले घूमते बादलों के नीचे चुपचाप खड़ा था, पागलों की तरह विश्व ऊर्जा की इस उग्र नदी को अवशोषित कर रहा था। ऐसा लगता था मानो वह कोई अथाह गड्ढा हो। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितनी विश्व ऊर्जा उसके शरीर में प्रवेश कर गई, वह आसानी से सब कुछ निगल सकता था। न तो जरा सा भी रिसाव हुआ और न ही उनके चेहरे पर कोई परेशानी का कोई निशान था। जाहिर है देवेश के लिए ये सब एक साधारण बात थी। इतना ही नहीं, देवेश के शरीर से अभी भी बुरी ऊर्जा निकल रही थी। आसपास की विश्व ऊर्जा के तेजी से अंतर्ग्रहण के साथ साथ एक अजीब संतुलन पर पहुंच गया था। जो कोई भी देख रहा था उसका चेहरा पीला पड़ गया, कुछ को डर भी महसूस हुआ, लेकिन उनमें से कोई भी यह समझ नहीं सका कि अमर असेंशन सीमा को तोड़ने वाला एक ट्रू एलिमेंट बाउंड्री कल्टीवेटर इतना लुभावना तमाशा कैसे पैदा कर सकता है।
एक अच्छा अंकुर, वास्तव में इतना अच्छा अंकुर, मोटे बूढ़े आदमी की आंखें चमक उठीं और वह अपने आप से बुदबुदाया, इस बात से नाराज लग रहा था कि उसके परिवार में ऐसी प्रतिभा नहीं है। यांग ली टिंग के पिछले रवैये और प्रथाओं के बारे में सोचते हुए मोटे बूढ़े व्यक्ति को देवेश के लिए लगभग खेद महसूस हुआ। उन्होंने यह भी सोचा कि क्या यांग परिवार के ठंडे और उदासीन व्यवहार का देवेश पर बुरा प्रभाव पड़ा। यदि यह छोटा बच्चा उसके वंशजों में से एक होता तो वह निश्चित रूप से उसका अत्यधिक ख्याल रखता, अपना सारा ज्ञान और अनुभव देता और यह सुनिश्चित करता कि परिवार उसे खेती के लिए आवश्यक सभी संसाधन उपलब्ध कराए। यांग परिवार के पितामह? बेकार। अब देवेश को देखकर लगता है कि जब तक उसे बढ़ने दिया जाएगा, वह एक दिन इस दुनिया के शिखर पर पहुंच जाएगा। उस समय चाहे वह आठ महान परिवारों के कुलपति हों, बड़े बुजुर्ग हों या अमर स्वर्गारोहण सीमा से ऊपर के स्वामी हों, उनमें से कोई भी उसे चुनौती देने के योग्य नहीं होगा। यांग ली टिंग का आचरण मूर्खता से कम नहीं था। मोटे बूढ़े व्यक्ति ने चुपचाप मन ही मन क्रोधपूर्वक सोचा। देवेश की चेतना अभी भी अपने भीतर डूबी हुई थी, पूरी तरह से अंधेरे से घिरी हुई थी, बिल्कुल वोर सिटी की तरह जो राक्षसी क्यूई और काले तूफानी बादलों से ढकी हुई थी। फर्क सिर्फ इतना था कि देवेश का अवचेतन मन वोर सिटी से भी ज्यादा गहरा था, जिसमें रोशनी का एक भी कण नहीं था। स्वर्ग और पृथ्वी के अस्तित्व से पहले की तरह यह स्थान एक अंधेरा शून्य था जहां कुछ भी मौजूद नहीं था। लेकिन अगर कोई बारीकी से निरीक्षण करे तो उसे कुछ सूक्ष्म परिवर्तन होते हुए दिखाई देंगे। अंधेरे के भीतर ऐसा लग रहा था कि कोई शक्ति गुप्त रूप से एकत्रित हो रही है, जैसे कि मिट्टी में दबा हुआ कोई बीज उगने और बढ़ने ही वाला हो। अज्ञात समय के बाद अचानक अंधेरे से प्रकाश की एक किरण फूट पड़ी, जुगनू की तरह एक क्षीण चमक, हवा में एक मोमबत्ती जो अगले ही पल बुझ सकती है। परंतु प्रकाश के इस एक बिंदु ने इस समय अंधकार को तोड़ दिया था। देवेश ने प्रकाश के इस बिंदु पर अपनी चेतना इकट्ठी की और उसे हल्का सा खिंचाव महसूस हुआ। जैसे जैसे उसने इस पर ध्यान केंद्रित करना जारी रखा, उसे इसके भीतर एक धुंधली छवि दिखाई देने लगी। कुछ ही देर बाद प्रकाश की एक और किरण निकली, लेकिन उसका रंग पिछली किरण से थोड़ा अलग था। अगले ही पल ये लाइटें चमक उठीं, जिससे देवेश की आत्मा इस बिंदु से फैली रहस्यमय तरंगों के कारण कांपने लगी। इसके बाद तीसरे रंग दिखाई दिया, फिर चौथा, फिर पांचवा। जब प्रकाश का बिंदु कुल पांच अलग अलग रंगों तक पहुंच गया तो ऐसा लगा कि यह एक महत्वपूर्ण बिंदु पर पहुंच गया है, जैसे बारिश के बाद एक नया अंकुर फूट रहा हो। चाहे वह कितना भी नाजुक और नाजुक क्यों न हो, फिर भी वह उभरने के लिए मिट्टी में सेंध लगा रहा था और अपने चारों ओर फैले शाश्वत अंधकार को हमेशा के लिए चकनाचूर कर देना चाहता था। पांच रंगों की रोशनी से निकलने वाली चमक अधिक से अधिक तीव्र और तीव्र हो जाती थी और हर बार जब वह स्पंदित होती थी तो देवेश की आत्मा में उतार चढ़ाव भी बढ़ जाता था। अंधेरा शून्य जल्द ही इस चमक को दबाने में असमर्थ लग रहा था और पांच रंगों की रोशनी ने पूरी जगह को रोशन करते हुए एक अंतिम चमक छोड़ी। अचानक पांच रंगों की रोशनी एकत्रित होती हुई धीरे धीरे चमकते हुए पांच रंगों वाले कमल के फूल का निर्माण करती हुई दिखाई दी, जो धीरे धीरे देवेश की आंखों के सामने तैरने लगा।
देवेश हैरान और सुखद आश्चर्यचकित था। पाँच रंग का मन को प्रसन्न करने वाला कमल। किसी की आत्मा के पोषण के लिए सर्वोच्च खजाने ने अंततः अपना पूर्ण स्वरूप प्रकट कर दिया था। जैसे ही यह धीरे धीरे अपनी धुरी पर घूमता है, इसमें से एक समृद्ध लेकिन सौम्य ऊर्जा निकलती है और अविश्वसनीय गति से आसपास के वातावरण में व्याप्त हो जाती है। जैसे जैसे यह ऊर्जा फैलती गई, इसने तेजी से अंधेरे स्थान को सफेद रंग में रंग दिया, जिससे यह अब एक मृत क्षेत्र नहीं रहा, बल्कि एक सूक्ष्म जीवन शक्ति से भर गया। जो ऊर्जा तेजी से फैली वह देवेश की अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा थी। कुछ तो वह सहज ही समझ गया। सच्चे तत्व की सीमा को तोड़ने से पहले ही देवेश ने अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को विकसित करना शुरू कर दिया था। लेकिन आध्यात्मिक ऊर्जा अदृश्य और ईथर थी और ट्रू क्यूई के समान किसी के शरीर के भीतर एक भंडारण स्थान की आवश्यकता होती थी। सच्ची क्यूई को डेंटियन और मेरिडियन में संग्रहित किया गया था, जबकि आध्यात्मिक ऊर्जा को ज्ञान सागर में संग्रहित किया गया था। देवेश द्वारा अपना ज्ञान सागर खोलने से पहले पाँच रंगों वाला सोल वार्मिंग कमल उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा के वाहक के रूप में काम कर चुका था। अभी देवेश अपने ज्ञान सागर को विकसित करने के लिए उस आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग कर रहा था जो उसने कई वर्षों से विकसित की थी। एक सूक्ष्म, लगभग अदृश्य आध्यात्मिक ऊर्जा चुपचाप एक स्थिर प्रवाह में प्रसारित हो रही थी। इस आध्यात्मिक ऊर्जा के प्रसार के साथ देवेश को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके मन के अंदर कहीं बंधनों की एक परत टूट गई है और उसकी आत्मा कई गुना मजबूत हो गई है। भले ही सोल वार्मिंग लोटस एक सर्वोच्च खजाना था, आखिरकार यह केवल एक विदेशी वस्तु थी जिसने अस्थायी रूप से देवेश की आध्यात्मिक ऊर्जा को संग्रहित किया था। इस वाहक को एक मध्यस्थ के रूप में उपयोग करके देवेश अपनी दिव्य भावना का भी उपयोग कर सकता था, लेकिन वास्तव में यह उसका हिस्सा नहीं होने के कारण वह कभी भी अपनी पूरी शक्ति प्रदर्शित नहीं कर सका। अब जबकि इस कंटेनर ने स्थानांतरण बिंदु के रूप में अपना कार्य पूरा कर लिया है, देवेश अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा का पूरी तरह से उपयोग कर सकता है, जिसके परिणामस्वरूप उसकी आत्मा की शक्ति में बड़ी वृद्धि हुई है। देवेश की आत्मा का अत्यंत प्रबल उतार चढ़ाव अचानक उसके मन से फूट पड़ा और पूरे वोर सिटी को अपनी चपेट में ले लिया। पास में एकत्रित सभी गुरुओं ने जब इस दिव्य अनुभूति की शक्ति को महसूस किया तो उनका रंग बदल गया। यहाँ तक कि आठ महान परिवारों के बड़े बुजुर्गों के चेहरे पर बेहद सख्त भाव थे, जबकि मेंगबुया और लिंग ताइजू दोनों चकित और उत्साहित थे। देवेश की आध्यात्मिक ऊर्जा के उतार चढ़ाव ने उनकी साधना के वर्तमान स्तर को पूरी तरह से पार कर लिया है, जिससे उनके समान क्षेत्र के लोग बहुत पीछे रह गए हैं। उनके मन की गहराइयों में आत्मा को गर्म करने वाला पाँच रंगों का कमल अभी भी घूमता रहा क्योंकि उसके भीतर संग्रहित आध्यात्मिक ऊर्जा एक निर्बाध प्रवाह में जारी हो गई थी। समय बीतता गया। कुछ बिंदु पर सोल वार्मिंग लोटस में संग्रहित सभी आध्यात्मिक ऊर्जा अंततः जारी हो गई थी। मूल रूप से अंधेरा शून्य अब नरम रोशनी के रेशमी धागों से भर गया था जो कि जहाँ तक नजर जा सकती थी, फैल गया था। देवेश ने स्पष्ट रूप से देखा कि इन धागों में अचानक परिवर्तन हो रहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि यह किसी रहस्यमय शक्ति के प्रभाव में है।
इन धागों का एक समूह स्पंदित हुआ और धीरे धीरे एक मोटे, अधिक शक्तिशाली समूह में परिवर्तित हो गया, जो बाद में अधिक धागों को अंदर खींचता और इकट्ठा करता गया। धीरे धीरे एक अंथीन चक्र में थोड़ा थोड़ा मज़बूत होता गया। देवेश उस दृश्य को याद करने से खुद को नहीं रोक सका जो उसने तांग यूजियान के ज्ञान सागर में देखा था, लेकिन किसी ने उसे कैसे खोला और अपना ज्ञान सागर बनाया, इसका प्रदर्शन उसने उसे दिखाया था जो अब उसके सामने चल रहे दृश्य से काफ़ी अलग था। जब तांग यूजियान ने अपना ज्ञान सागर खोला तो प्रक्रिया धीमी और संयमित थी धीरे धीरे कदम दर कदम आगे बढ़ रही थी। हालाँकि यह विशेष रूप से कठिन प्रतीत नहीं हुआ, इसे किसी भी तरह से तेज के रूप में वर्णित नहीं किया जा सका। जबकि इसके विपरीत इस समय देवेश की आध्यात्मिक ऊर्जा तीव्र गति से प्रगति कर रही थी। एक बार खाली शून्य के भीतर आध्यात्मिक ऊर्जा ने हर कोने को भर दिया और तेज़ी से एक प्रकार के गुणात्मक परिवर्तन से गुजर रही थी। हुलाला। अचानक पानी के बहने की आवाज़ आई। देवेश ने अपनी दृष्टि चारों ओर घुमाई और देखा कि एक केंद्रीय बिंदु से पानी की एक स्पष्ट धारा, एक सौम्य धारा की तरह बह रही है। स्वाभाविक रूप से यह बिंदु आत्मा को गर्म करने वाला कमल था। पानी की यह छोटी सी धारा तेज़ी से बढ़ी और पलक झपकते ही एक विशाल नदी, फिर एक विशाल झील और अंततः एक विशाल अंथीन समुद्र बन गई। जैसे ही तेज हवाएँ चलीं, इस समुद्र में कई फीट ऊँची लहरें दिखाई दीं। यह सब देवेश की विशाल आध्यात्मिक ऊर्जा से बनी थीं। आत्मा को गर्म करने वाला कमल समुद्र के ऊपर चुपचाप लटका हुआ था, जिससे लगातार एक नरम पाँच रंग की चमक निकल रही थी जो पूरे समुद्र पर चमक रही थी। नीचे का पानी बिल्कुल साफ़ था और वह देवेश के विचारों के अनुरूप हिलता डुलता था। इसके तुरंत बाद सभी दिशाओं में बड़ी बड़ी चट्टानें बन गईं, जो समुद्र मंथन के दौरान लहरों का मार्गदर्शन और बिखराव कर रही थीं। समुद्र के भीतर कई अजीब मछलियाँ दिखाई देने लगीं, उसके बाद पक्षी आकाश में उड़ने लगे। केवल एक संक्षिप्त क्षण के बाद अंधेरा शून्य जीवन से भरपूर दुनिया में बदल गया था। जैसे ही समुद्री हवा उसके पास से गुजरी, देवेश पर एक शुद्ध और प्राकृतिक एहसास छा गया। देवेश की आत्मा का प्रेत हवा में खड़ा था, चुपचाप इस नई दुनिया को देख रहा था। उसकी दिल की धड़कनें थोड़ी तेज हो रही थीं। अपना हाथ लहराते हुए तैरता हुआ सोल वार्मिंग कमल अचानक समुद्र में एक द्वीप बन गया। इसकी रंगीन किरणें इसे विशेष रूप से आकर्षक बनाती हैं। यहाँ हर चीज देवेश की आध्यात्मिक ऊर्जा से बनी थी, इसलिए वह अपनी इच्छानुसार इसके किसी भी हिस्से में हेरफेर कर सकता था। अगले ही पल देवेश को अचानक महसूस हुआ कि उसके दिल की गहराई में कोई चीज इस समुद्र में समा गई है। एक पल के लिए जाँच करने के बाद देवेश को पता चला कि यह वास्तव में उसकी सारी यादें थीं। उनके ज्ञान सागर में देवेश के जीवन के सभी अनुभव और यादें समाहित थीं। इन कई वर्षों में उसने जो कुछ भी देखा और सीखा था वह धीरे धीरे इस समुद्र में विलीन हो रहा था, जिसमें उसकी खेती की तकनीक, मार्शल कौशल, यहाँ तक कि उसका दर्द और पीड़ा भी शामिल थी। पानी में सहजता से देखते हुए देवेश को कुछ पिछली घटनाएँ दिखाई दी, जैसे वह कोई पुनरावृत्ति देख रहा हो। पूरा दृश्य स्पष्ट रूप से उसकी आँखों के सामने आ रहा था, जैसे कि वह इसे एक बार फिर से अनुभव कर रहा हो।
एक साधक के ज्ञान सागर में उनके सभी रहस्य समाहित होते हैं, इसलिए कोई भी दूसरे को ज्ञान सागर में तब तक घुसपैठ करने की अनुमति नहीं देगा जब तक कि उसके पास कोई अन्य विकल्प न हो। ऐसा करना अपने आप को दूसरे के सामने नग्न प्रस्तुत करने के समान था। शान क्विंग लो ने देवेश को अपने ज्ञान सागर में शामिल होने की अनुमति दी, जिससे पता चला कि वह पहले से ही उस पर पूरा भरोसा करती थी। अब उसका ज्ञान सागर सचमुच बन गया था। इस समय देवेश के हृदय में एक अजीब सी अनुभूति उत्पन्न हुई। ऐसा लग रहा था मानो वह खुद को मार्शल आर्ट्स के शिखर तक एक लंबी पहाड़ी सड़क पर चढ़ते हुए देख रहा हो। उसने बहुत दूर तक यात्रा की थी, लेकिन अभी भी बहुत लंबा रास्ता तय करना बाकी था। अपनी आँखें खोलने पर एक शानदार रोशनी उनमें चमक उठी और उसकी नज़र उकाबों की तरह तेज हो गई। आसपास इकट्ठा हुए सभी लोग हैरान रह गए, क्योंकि उनकी अभिव्यक्तियाँ ठिठक गईं। देवेश ने सबसे पहले लिंग ताइजू और मेंग वू या को अपने चेहरे पर मुस्कान के साथ प्रशंसात्मक दृष्टि से घूरते हुए देखा। इन दोनों बूढ़ों की ओर सिर हिलाते हुए देवेश कृतज्ञतापूर्वक मुस्कुराया। हालाँकि वह अपनी सफलता में डूबा हुआ था, देवेश को अभी भी उनके आगमन का एहसास था और उसे थोड़ा सा पता था कि उन्होंने उसके लिए किस तरह के प्रयास किए हैं। उसका हृदय इतनी गर्मजोशी से भर गया कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। उनके ग्रैंड मास्टर ने बिना किसी शर्त के उनका समर्थन किया था और बिना कभी डगमगाए उन पर विश्वास किया था। एक गहरी सांस लेते हुए देवेश ने अपनी दिव्य भावना और आभा को वापस ले लिया। अचानक एक सादा और सामान्य युवा बन गया, लगभग ऐसा जैसे वह एक साधारण नश्वर व्यक्ति था जिसने पहले कभी खेती नहीं की थी। एकमात्र अंतर यह था कि उसके शरीर से बुरी ऊर्जा की धार निकल रही थी। आकाश में काले बादल अभी तक छंटे नहीं थे और भयानक विश्व ऊर्जा देवेश के शरीर को झुलसाती रही। हालाँकि उसका ज्ञान सागर पहले ही बन चुका था, लेकिन उसका शारीरिक बपतिस्मा स्पष्ट रूप से खत्म नहीं हुआ था। अब तुम इंसान हो या दानव, यांगली टिंग ने स्पष्ट रूप से पूछा। देवेश ने उस पर हल्की सी नजर डाली और व्यावहारिक कार्रवाई के साथ उसकी पूछताछ का उत्तर दिया। अपने शरीर पर नियंत्रण पाने के बाद उनके सावधानीपूर्वक मार्गदर्शन में अडिग गोल्डन स्केलेटन की निगलने की क्षमता पहले की तुलना में दस गुना अधिक शक्तिशाली हो गई। हवा के एक बड़े भंवर ने अचानक देवेश के शरीर के केंद्र में स्थित वोर सिटी को ढक लिया और राक्षसी क्यूई जो चारों ओर फैली हुई थी, तुरंत उसकी ओर खींची गई। यहाँ तक कि ऊपर घने बादलों में निहित शक्तिशाली विश्व ऊर्जा भी इस सक्शन से बच नहीं पाई। देवेश के शांतिपूर्वक अपने केंद्रीय स्थान पर खड़े होने से एक विशाल बवंडर उत्पन्न हुआ और जल्द ही ऊपर के काले बादल इस भंवर में खिंच गए और देवेश के शरीर में गायब हो गए। सवा घंटे से भी कम समय में वोर सिटी अचानक साफ हो गई। दस हजार किलोमीटर तक आसमान में एक भी बादल नहीं था। चमकीला नीला आसमान और हल्की हवा हर किसी के दिल से बुरी मंशा को धो रही थी। तीव्र सक्शन शांत हो गया और देवेश के चारों ओर जमा धूल का बादल धीरे धीरे शांत होने लगा। यांग झाओ की हवेली के सामने हर कोई चुप था। अनगिनत खाली जोड़े देवेश को घूरते रहे। देवेश की सफलता की घटनाएँ अवर्णनीय थीं। उपस्थित सभी लोगों के दिलों में संदेह था क्योंकि वे एकटक देवेश को देख रहे थे। क्या अमर स्वर्गारोहण सीमा को तोड़ने से ऐसा असामान्य बपतिस्मा हो सकता है जो किसी आपदा के समान हो? क्या एक साधक जिसने अभी अभी अपना ज्ञान सागर खोला है, उसके पास इतनी समृद्ध और शक्तिशाली आध्यात्मिक ऊर्जा हो सकती है?
जो कुछ भी अभी अभी घटित हुआ था, उससे उनकी सामान्य समझ को ठेस पहुँचती थी। बहुत से लोग केवल चकित होकर ही वहाँ खड़े रह सकते थे। सेंट्रल कैपिटल के प्रथम युवा लॉर्ड लियू किंग याओ, जो हमेशा एक प्राचीन कुएँ की तरह शांत रहते थे, अंतः असहाय होकर मुस्कुराए। उसने पाया कि वर्तमान देवेश ने उस पर बहुत बड़ा और अद्वितीय दबाव डाला। उसकी अंतर्ज्ञान उसे बता रहा था कि वह अब इस युवा को नहीं हरा सकता। वास्तव में उसे धीरे धीरे एहसास हुआ कि वह अब उसका प्रतिद्वंद्वी बनने के लायक भी नहीं है। अपने चेहरे पर कड़वाहट लिए हुए लियू किंग याओ ने यांग वेई से फुसफुसाया, जो उसके पास खड़ा था, सबसे बड़े युवा भगवान, आप सही थे, आपके नौवें भाई की उपलब्धियाँ पहले से ही मेरी तुलना में बहुत अधिक हैं। उसके बाद उसने बस अपना सिर हिलाया और कहा, एक असली राक्षस। यांग वेई गर्व से मुस्कुराई। जहाँ तक आठ महान परिवारों के बड़े बुज़ुर्गों की बात है, उन सभी ने अत्यंत गरिमामय भाव रखे। भले ही उन्होंने अभी अभी देवेश को अमर स्वर्गारोहण सीमा प्रथम चरण में प्रवेश करते देखा था, उनमें से कोई भी उसकी गहराइयों को नहीं देख सका। उनकी असामान्य रूप से मज़बूत आध्यात्मिक ऊर्जा ने उन्हें जाँच करने के उनके किसी भी प्रयास से अलग कर दिया, जिससे उन्हें काफ़ी अजीब महसूस हुआ। उनकी दिव्य इंद्रियों को अवरुद्ध करने में सक्षम होने से पता चला कि देवेश की अपनी दिव्य इंद्रियाँ और आध्यात्मिक ऊर्जा उनकी अपनी दिव्य इंद्रियों और आध्यात्मिक ऊर्जा से कमज़ोर नहीं थीं, संभवतः उनसे भी अधिक मज़बूत थीं। उस पुरुष ने यह कैसे किया? उन्होंने वास्तव में कैसे खेती की? उनमें से प्रत्येक की आयु सौ वर्ष से कम नहीं थी और उन्होंने अनगिनत वर्षों तक अपनी आत्मा को विकसित किया था, फिर भी बीस वर्ष से कम उम्र के एकमात्र युवा की आध्यात्मिक ऊर्जा उनसे आगे निकल गई थी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इनमें से कौन सा बूढ़ा आदमी था, वे शर्म की निराशा महसूस करने से खुद को नहीं रोक सके। क्या यह छोटा बच्चा अब इंसान है या दानव? मुझे लगता है कि भाई यांग को यह बताने में सक्षम होना चाहिए, सही है, लिंग ताई जू मुस्कुराई और लापरवाही से यांगली टिंग से कहा। इस समय देवेश की आभा अचूक थी, उससे निकलने वाली सच्ची क्यूई के उतार चढ़ाव का कोई निशान नहीं था, वह पहले से जारी की गई ज़बरदस्त राक्षसी क्यूई का तो बिल्कुल भी नहीं। इसके अलावा उसकी आँखें अपने पुराने रंग में लौट आई थीं और बिल्कुल स्पष्ट स्पष्टता दिखाई दे रही थी। उसकी दृष्टि में असामान्य गहराई के अलावा वह एक साधारण नश्वर व्यक्ति से अलग नहीं दिखता था। यदि वह अभी भी देवेश को शैतान के आचरण में फंसने वाला व्यक्ति करार देना चाहता है तो यांगली टिंग वास्तव में एक अंधा आदमी होगा। ठंडे स्वर में यांगली टिंग ने बड़बड़ाते हुए कहा, मुझे डर है कि इस बार वह अपनी चेतना को वापस लाने में सक्षम हो गया, यह शुद्ध भाग्य था। एक दिन वह अपने अंदर की उस राक्षसी शक्ति को नियंत्रित नहीं कर पाएगा और उस समय यह बूढ़ा मालिक दयालु नहीं होगा। यह पंक्ति देते हुए वह घूम गया और सी मंदिर की ओर बढ़ गया। वह जल्द से जल्द इस जगह को छोड़ना चाहता था। यांग परिवार के सबसे बड़े बुज़ुर्ग के रूप में इस बार उनके कार्यों ने उन्हें एक दुष्ट और हृदयहीन व्यक्ति की तरह प्रदर्शित किया। वह केवल परिवार के सम्मान के बारे में सोच रहा था और यांग परिवार से पैदा हुए एक दुष्ट राक्षस को नहीं देखना चाहता था। फिर भी अपने घर को साफ़ करने के प्रयास में उसने इसके बजाय कई लोगों की घृणा और शत्रुता को अपने ऊपर ले लिया था। भले ही यांग ली टिंग सांसारिक मामलों से अलग थी, फिर भी ऐसी शर्मिंदगी काफ़ी असहज थी। यांग ली टिंग के चले जाने के बाद अन्य सात बूढ़ों के पास रहने का कोई कारण नहीं था और वे भी चले गए।
क्यों दाओ रेन ने जाने से पहले देवेश पर गुस्सा किया और बेहोश होकर कहा, अब उस दुष्ट साधना तकनीक का अभ्यास मत करो। मोटे बूढ़े व्यक्ति ने देवेश को चेतावनी भी दी, हमारी चेतावनियों पर ध्यान दो, उस राक्षसी गुप्त कला को विकसित करने से तुम्हें कोई लाभ नहीं होगा। अपनी योग्यता के साथ चाहे आप कोई भी गुप्त कला विकसित कर लें, आपकी भविष्य की उपलब्धियां अपार होंगी। आपको जानबूझकर शॉर्टकट अपनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। मोटे बूढ़े व्यक्ति ने स्पष्ट रूप से सोचा था कि देवेश के पास इतनी कम उम्र में इतनी शक्तिशाली ताकत इसलिए थी क्योंकि वह एक दुष्ट साधना तकनीक का अभ्यास करता था। हालांकि वास्तविकता अलग थी, उसने ये शब्द गंभीर चिंता के कारण कहे थे, इसलिए देवेश केवल धीरे से सिर हिला सका, कुछ भी समझा नहीं सका। वास्तव में उन्होंने कभी भी किसी दुष्ट साधना तकनीक या राक्षसी गुप्त कला का अभ्यास नहीं किया था। उसके शरीर में मोटी राक्षसी क्यूई केवल अडिग स्वर्ण कंकाल के कारण थी। इसके अलावा देवेश को लगा कि दुनिया को इतने स्पष्ट रूप से धार्मिक और बुरे में विभाजित नहीं किया जा सकता है, हर किसी का दृष्टिकोण अलग अलग होता है। ताकत केवल किसी की साधना का परिणाम थी, किसी ने उस ताकत का उपयोग कैसे किया यह तय करने में सबसे महत्वपूर्ण कारक था कि वे अच्छे हैं या बुरे। देवेश बधाई हो, क्यू ही मेंग आगे बढ़े और मुस्कुराए और फ्लडगेट खोल दिए। तुरंत अन्य लोग आगे बढ़े और प्रशंसा के शब्द बोले। देवेश ने इन लोगों पर नजरें घुमाई और गर्मजोशी भरी मुस्कान के साथ जवाब दिया, आप सभी को धन्यवाद। भले ही अपनी सफलता के दौरान उसकी चेतना बहुत स्पष्ट नहीं थी, फिर भी देवेश समझ सकता था कि कैसे यहाँ के लोग बिना किसी हिचकिचाहट के उसकी रक्षा के लिए आगे आए थे। देवेश की हार्दिक कृतज्ञता पाकर सभी और भी मुस्कुरा दिए। भीड़ से परे आठ लंबी आकृतियों पर अपनी नजर डालते हुए देवेश ने हल्के से सिर हिलाया। आठ रक्त योद्धा, जिनकी आमतौर पर राजसी और अदम्य आभा होती थी, वे सभी वर्तमान में कुछ हद तक पीले दिख रहे थे। उनकी रक्त सेना काफी कमजोर थी। यह वह कीमत थी जो उन्हें मैं टायरेंट ब्लड स्किल को सक्रिय करने के लिए चुकानी पड़ी थी। हालांकि इसकी उन्हें बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी और उन्होंने अंततः यांगली टिंग और अन्य बड़े बुजुर्गों के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ी, लेकिन उनके बेहद दृढ़ रुख और देवेश की रक्षा के लिए इतनी कीमत चुकाने की इच्छा ने अभी भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यदि उन्होंने इतना मजबूत मोर्चा नहीं दिखाया होता तो यांगली टिंग और अन्य बड़े बुजुर्गों ने इतनी आसानी से समझौता नहीं किया होता। अपनी वर्तमान थकान के बावजूद आठ रक्त योद्धा अभी भी खुशी से हंसे। अंत में देवेश ने आगे बढ़कर लिंग ताइजू और मेंग वू या को सम्मानपूर्वक अपनी मुट्ठियां पकड़ ली। ग्रैंड मास्टर, कोषाध्यक्ष मेंग, नींद से उठो। लिंग ताइजू ने आगे बढ़कर उसके कंधों को थपथपाया, यह अच्छा है कि आप सुरक्षित हैं। दूसरी ओर कोषाध्यक्ष मेंग ने झुंझलाहट में कहा, अरे बदबूदार लड़के, इस बूढ़े मालिक को ऐसी परेशान करने वाली चीजों से परेशान करना बंद करो। कोर्स के पाठ्यक्रम की, देवेश ने बार बार सिर हिलाया। यह समय वास्तव में उन परेशान करने वाली समस्याओं की श्रृंखला में नवीनतम था जिनसे उसने मेंगवू या को परेशान किया था, जिससे उसे थोड़ा अजीब महसूस हो रहा था। लिंग ताई जू की ओर मुड़ते हुए देवेश ने पूछा, ग्रैंड मास्टर जाने की योजना नहीं बना रहे हैं, है ना?
देवेश इस बात से पूरी तरह अनजान था कि लिंग ताईजू ने खुद को वोर सिटी में छिपा लिया है और उसे पता भी नहीं चला कि वह कब आ गया था। यह बहुत संभव था कि केवल मेंगवू या को ही इसके बारे में कुछ सुराग था। इतने लंबे अलगाव के बाद आखिरकार फिर से मिलने के बाद देवेश अपने ग्रैंड मास्टर को फिर से विदा होते देखने के लिए काफी अनिच्छुक थे। शुक्र है, लिंग ताईजू ने सिर हिलाया, मेरी कहीं भी जाने की कोई योजना नहीं है। अच्छी बात है, देवेश ने मुस्कुराते हुए कहा। शिष्य को हाल ही में सुयान और हाई हेवन पवेलियन के अन्य सदस्य भी मिले। वे कुछ दिनों में वोर सिटी पहुंचेंगे। यदि ग्रैंड मास्टर उन पर नजर रखने और निर्देश देने के लिए यहाँ हैं तो शिष्य राहत महसूस कर सकते हैं। व्यर्थ चापलूसी की कोई जरूरत नहीं है। यह बूढ़ा गुरु भी यहाँ रहना चाहता है और भाई मेंग के साथ बातचीत करना चाहता है। लिंग ताई जू क्यू ही मेंग की ओर देखने से पहले हल्के से मुस्कुराया और अपनी दाढ़ी को सहलाते हुए उसने अचानक कहा, छोटी लड़की, तुम्हारी आभा परिचित है। अगर मुझे ठीक से याद है तो आप एक बार मेरे संप्रदाय में आग लगाने के लिए लोगों को लाए थे। अचानक इस काले इतिहास के सामने आने पर क्यूई मेंग रेंगने के लिए एक छेद ढूंढने का इंतजार नहीं कर सका। उसने जल्दी से लुओ जियो मैन को खींच लिया और शर्माते हुए कहा, वह भी वहां थी। लुओ जियो मैन चुपचाप रो पड़ा। उसकी आंखें भागने की चाहत में बेबसी से आगे पीछे घूम रही थीं। दो युवा लड़कियों को इस तरह घबराते हुए देखकर लिंग ताई जू हंसे और मामले को आगे नहीं बढ़ाया। क्यूई मेंग को यह भी एहसास हुआ कि दूसरे पक्ष ने उसके साथ हिसाब किताब तय करने की योजना नहीं बनाई थी और वह केवल इसका उल्लेख कर रहा था। देवेश व्यंग्यपूर्वक मुस्कुराया और दूसरी ओर देखने के लिए अपना सिर घुमाया। एक लंबी सांस छोड़ते हुए उसने शांति से घोषणा की, दूसरा भाई, नौवां भाई छुट्टी ले लेगा। देवेश ने जिस दिशा में बात की, यांग झाओ ने उसे पीले चेहरे के साथ देखा, जैसे कि उसने अपनी आत्मा खो दी हो और उसे बिल्कुल भी नहीं सुना हो। देवेश और उनके सहयोगियों के चले जाने के बाद भी उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। यांग वेई ने यांग झाओ की ओर देखा और धीरे से अपना सिर हिलाया। वह जानता था कि उसके दूसरे भाई को इस बार कड़ी मार पड़ी है और इस तरह के परिणाम को स्वीकार करने में उसे कुछ समय लगेगा। वह नान शेंग और जियांग चू की रक्षा करने में विफल रहा था। देवेश ने घोर प्रतिरोध के बावजूद अपने सामने ही अपने दो अनुयायियों को बेरहमी से मार डाला था। इसके अलावा इस घटना के दौरान उनके नौवें भाई ने जो व्यक्तिगत आकर्षण और क्षमता प्रदर्शित की थी, उससे यांग झाओ को भारी झटका लगा। जीवन या मृत्यु के संकट का सामना करते हुए अनगिनत लोग उसका विरोध करने में मदद के लिए आगे आए थे। ऐसा मार्मिक प्रदर्शन पहले कभी किसने देखा था? यहां तक कि आठ above immortal ascension boundary masters का सामना करते हुए भी देवेश के सहयोगियों ने शुरू से अंत तक एक भी कदम आगे नहीं बढ़ाया था। यांग झाओ को पता था कि उनके घर के किसान उनके लिए ऐसा करने को तैयार नहीं होंगे और यांग वेई को भी विश्वास नहीं था कि उनके सहयोगी भी इसी तरह का निर्णय लेंगे। इस बार यांग झाओ को भारी झटका लगा था। यांग वेई को भी कड़ी चोट लगी थी, लेकिन कम से कम वह केवल एक दर्शक था, इसलिए उसके लिए इस परिणाम को स्वीकार करना आसान था। यह विरासत युद्ध, क्या इसे जारी रखना वास्तव में आवश्यक है? यांग वेई, जो हमेशा दृढ़ और दृढ़ थे, अचानक भ्रमित महसूस करने लगे।
इसे शुरू हुए आठ या नौ महीने हो चुके थे, लेकिन अब से चाहे वह व्यक्तिगत तरीके हों, ताकत हो, योग्यता हो या पारस्परिक संबंध हो, देवेश को निस्संदेह भारी लाभ होगा। दूसरी ओर यांग वेई और यांग झाओ के पास अनिवार्य रूप से उनके साथ प्रतिस्पर्धा करने की कोई योग्यता नहीं थी। शायद शुरुआती दौर में दोनों भाई अभी भी देवेश से आगे थे। उस समय वे उनसे अधिक ताकतवर थे और उन्होंने अधिक सहयोगी भी जुटा लिए थे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, देवेश की हवेली विशाल हो गई और उनके नेतृत्व में उनके सहयोगियों ने एक अटल एकजुटता बना ली। यह बिल्कुल इसी प्रकार का व्यक्ति था जिसकी यांग परिवार को अपने कुलपति के रूप में आवश्यकता थी। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए और उनकी सापेक्ष ताकत की तुलना करने पर इस विरासत युद्ध को जारी रखने का वास्तव में कोई कारण नहीं था। एक लंबी आह छोड़ते हुए यांग वेई को अचानक थोड़ा निराश महसूस हुआ और अपने रक्त योद्धा के साथ जल्दी से प्रस्थान करने से पहले लियू किंग याओ से केवल कुछ शब्द बोले। द्वितीय युवा भगवान, आइए हम वापस लौटें, रक्त योद्धा जिसने पहली बार तांग यूजियान से लड़ाई की थी, ने सलाह दी। हालाँकि यांग झाओ नहीं हिला, उसकी आँखें अभी भी दूर तक घूर रही थीं। दूसरे युवा भगवान, इस विरासत युद्ध में अब और भाग न ले पाने के लिए कृपया मुझे क्षमा करें। चेहरे पर कठिन भाव लिए एक युवक अचानक यांग झाओ के पास आया और घोषणा की। नान शेंग और जियांग चू ने देवेश के केवल एक सहयोगी को घायल कर दिया था और प्रतिशोध में उन्हें बेरहमी से मार दिया गया था। यह देखने के बाद विरासत युद्ध में भाग लेना जारी रखने का क्या मतलब था? इनमें से किसने देवेश का दुश्मन बनने की हिम्मत की? दोनों रक्त योद्धाओं के हाव भाव तुरंत ठंडे हो गए और वे गुस्से से चिल्लाने वाले थे, लेकिन वे किसी तरह सहने में कामयाब रहे। चीजों को विपरीत पक्ष के नजरिए से देखने पर दोनों रक्त योद्धा समझ सकते थे कि यह निर्णय लेना कितना कठिन था। इतना समय, प्रयास, सामग्री और जनशक्ति निवेश करने के बाद इस अंतिम क्षण में छोड़ने से न केवल इस युवा को कोई लाभ नहीं मिलेगा, बल्कि उसे और जिस ताकत से वह आया है उसे कायर और गद्दार की उपाधि भी सहनी पड़ेगी। हालाँकि किसी के जीवन की तुलना में ऐसी तुच्छ चीजें क्या मायने रखती हैं? दोनों रक्त योद्धा अपनी कमजोरियों को नजरअंदाज कर सकते थे, लेकिन वे उन पर घाव का अपमान करने का आरोप लगाने के लिए अपना मुँह नहीं खोल सकते थे। यांग झाओ को इतना विनाशकारी झटका सहते हुए देखने वाला कोई भी व्यक्ति इसी तरह का निर्णय लेगा। विदाई युवक ने जल्दी से अपने लोगों को लेकर जाने से पहले कहा, अब कोई चेहरा नहीं बचेगा। द्वितीय युवा भगवान, हमें क्षमा करें, हम अब और भाग नहीं ले सकते। कोई और तुरंत आगे बढ़ा और उसका अनुसरण किया। चाय के एक बर्तन को उबालने में लगने वाले समय से भी कम समय के बाद यांग झाओ की हवेली में खेती करने वालों की संख्या उनकी मूल संख्या से आधी हो गई थी। इनमें से प्रत्येक सेना के जाने से पहले एक प्रतिनिधि यांग झाओ से माफी मांगने की पेशकश करेगा, लेकिन उसने उनमें से एक भी नहीं सुना। और कौन छोड़ना चाहता है? यदि तुम ऐसा करते हो तो जल्दी करो और चले जाओ। रक्त योद्धाओं में से एक आखिरकार अपना गुस्सा नहीं रोक सका और चिल्लाया। यह सुनकर कई अन्य ताकतें जो झिझक रही थीं, तुरंत दृढ़ हो गईं। वोर सिटी में अनदेखे लिंगताई जू और हाई हेवन पवेलियन के शेष चार महान बुजुर्गों ने देवेश की हवेली में अपना रास्ता बना लिया। दो तीन दिनों के शोर शराबे के बाद धीरे धीरे हवेली में शांति लौट आई थी और हर कोई अपना काम व्यवस्थित ढंग से कर रहा था। कुछ दिनों के बाद कठिनाइयां और क्लेश आम हो गए। नेतृत्व में ताकतें अधिक एकजुट हो गईं।
भले ही संप्रदाय अलग अलग थे, वे भाई बहनों की तरह शांतिपूर्ण थे। कुछ मामलों में, उदाहरण के लिए, जब गोलियों का एक नया बैच आया तो हर कोई इसे प्राप्त करने के लिए जोर लगा रहा था, लेकिन माहौल सौहार्दपूर्ण था। इन कुछ दिनों में देवेश ने सिर्फ एक ही काम किया, बांस गांठ गिरोह की सफाई। हाई हेवन पैवेलियन के छिपने की जगह की खबर बैम्बू नॉट गैंग के लोगों ने उजागर की थी। पैंगची के सेंट्रल कैपिटल लौटने के बाद उसने तुरंत अपराधी म्यू नान डू की खोज की और उसे बाहर निकाला। अगले दिन पैंगची द्वारा म्यू नान डू का सिर व्यक्तिगत रूप से देवेश की हवेली में भेजा गया। पैंगची के अनुसार मु नान डू ने जानकारी सिर्फ इसलिए बेची क्योंकि ये परिवार के ये शिन राव ने उन्हें कुछ लाभ देने का वादा किया था और ये परिवार की दो युवा और सुंदर नौकरानियों को उनके पास भेजा था। दो नौकरानी ये परिवार में पैदा हुई थीं और पैंगची ने उन्हें छूने की हिम्मत नहीं की। उसने बस उन्हें भेज दिया और देवेश को उनसे निपटने दिया। मुनान डू, जो एक अंधा आदमी था, के लिए देवेश को कोई परवाह नहीं थी। म्यू नान डू पहले ही मारा जा चुका था। स्वाभाविक रूप से कहने को कुछ नहीं था। देवेश ने दोनों नौकरानियों की हत्या नहीं की, बल्कि उन्हें हवेली में ही रहने दिया। आखिरकार वे अनजाने में ही इस झंझट में फंस गए थे, जिसका उपयोग केवल म्यू नान डू के लिए सौदेबाजी के साधन के रूप में किया गया था। उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया। पंची देवेश के लिए आपूर्ति इकट्ठा करने के लिए तुरंत केंद्रीय राजधानी लौट आए। पैंगची के जाने के बाद क्यूई मेंग ने देवेश को पाया और उसे एक कमरे में खींच लिया और दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दी। उसके चेहरे का घबराहट का रंग देखकर देवेश हंसे बिना नहीं रह सका। अगर यह दूसरों ने देखा तो गलतफहमी होगी। क्यूई मेंग भी कई दिनों से व्यस्त थी। युद्ध के बाद कई चीजों से निपटना पड़ा, हताहतों की संख्या, मुआवजा, हाई हेवन पवेलियन का आवास और इसी तरह। अब तक दोनों के उसके कमरे में बैठने के बाद देवेश बाहर पहुंचा और उसे एक कप चाय दी। फिर क्यूई मेंग ने चाय पी और आह भरी। वह अब अधिक सहज लग रही थी। आप किस बारे में बात करना चाहते थे? देवेश ने धीरे से पूछा और चाय की चुस्की ली। क्यूई मेंग ने आह भरी और कहा, नान शेंग और जियांग चू के बारे में। तुम्हें लगता है मैं बहुत आगे निकल गया? देवेश ने उसे टोका। क्यूई मेंग ने धीरे से सिर हिलाया और सच बताया, वे प्रथम श्रेणी परिवारों के भविष्य के उत्तराधिकारी थे। आपका उन्हें मारना जल्दबाजी थी। आप क्या सोचते हैं कि आपका अंत कैसे होगा? क्या आपको लगता है कि दोनों परिवार हार मान लेंगे? वे ऐसा नहीं करेंगे, देवेश ने सिर हिलाया। वह जानता था कि जियांग चू और नान को मारने से ऐसा होगा, लेकिन फिर भी उसने उन्हें मार डाला। उनके पास मुझ पर हमला करने का कोई रास्ता नहीं है, देवेश हंसा। अगर वे हिम्मत करते हैं तो मैं उनके साहस की प्रशंसा करता हूं, लेकिन वे हिम्मत नहीं करते। यांग परिवार का तो जिक्र ही नहीं, वे उसके जैसे दिग्गज के साथ प्रतिस्पर्धा करने में असमर्थ हैं। कहा जाता है कि देवेश ने इतने ताकतवर लोगों को इकट्ठा कर लिया है कि उन परिवारों की तुलना किसी भी लिहाज से नहीं की जा सकती। आठ रक्त योद्धा, एक अमर असेंशन सीमा से ऊपर, दो शीर्ष अमर असेंशन सीमा शिखर। दोनों परिवार अपने मृत उत्तराधिकारियों के लिए प्रतिशोधी हो सकते हैं, लेकिन उन्हें विचार करना होगा कि क्या वे ऐसा कर सकते हैं।
किसी और को दोनों रक्त योद्धाओं ने भीड़ को ठंडी आँखों से देखा। इस डराने वाले दबाव में सभी लोग सीधे खड़े हो गए। अच्छा, दोनों रक्त योद्धाओं ने हल्के से सिर हिलाया, उनके चेहरे पर संतुष्टि की हल्की सी झलक दिखाई दी, जो उन लोगों के प्रति कुछ सराहना दिखा रहे थे जिन्होंने अभी भी रहना चुना। दुर्भाग्य से यांग झाओ अभी भी अनुपस्थित दिमाग का बना हुआ था क्योंकि वह वहां वीरान होकर खड़ा था। भीड़ में ये शिन रॉ ने यांग झाओ को देखा, उसकी आंखें निराशा से भरी थीं। उसे उम्मीद नहीं थी कि यांग परिवार के दूसरे युवा भगवान इस तरह के झटके के बाद इस तरह का व्यवहार करेंगे। न जाने क्यों उसके मन में तिरस्कार महसूस हुआ। यांग झाओ का पक्ष जीतने के लिए उसने अपनी क्षमता से अधिक का त्याग कर दिया था और अब वह उससे जीतने की कोई उम्मीद नहीं देख सकती थी। देवेश की हवेली की दिशा में देखते हुए ये शिनराव की आंखें चमक उठीं और उसके चेहरे पर एक अजीब भाव उभर आया। उसने गहरी सोच में अपने पतले होंठ काटे, उसकी आंखें लाल हो गईं जैसे उसे कुछ एहसास हुआ हो। आधे दिन से भी कम समय में देवेश को सूचित किया गया कि हाई हेवन पवेलियन से एक सौ से अधिक लोग आए हैं। बहुत खुश होकर वह अपने आगंतुकों का स्वागत करने के लिए बाहर निकला। सुयान और अन्य लोग भी आए थे। जब जिया निंग चांग ने सुना तो वह पिल रूम से बाहर चली गई, उसका चेहरा उत्साह से लाल हो रहा था। दोनों लड़कियों ने काफी समय से एक दूसरे को नहीं देखा था। आखिरकार यह उनके लिए एक पुनर्मिलन था। उनके बीच कहने को बहुत कुछ था, खासकर आम आदमी के बारे में। बात उठी तो वे कानाफूसी करने लगे और देवेश पर उंगली उठाने लगे। मेडिसिन किंग्स वैली के किनजे ने खुद को छोड़ने के लिए मजबूर किया। हालांकि वह जिया निंग चांग को वापस पिल रूम में ले जाना चाहता था, लेकिन उसकी प्रसन्न अभिव्यक्ति देखने के बाद वह अकेले ही वापस चला गया। वह जिया निंग चांग के उसके दोस्तों के साथ पुनर्मिलन को भी बर्दाश्त नहीं कर सका। जहां तक उसे याद था, वह बूढ़ा नहीं था, फिर भी उसके कुछ दोस्त थे। गोली शोधन के अलावा अन्य मामले आमतौर पर अप्रासंगिक थे। इतनी युवा लड़की के पास कीमिया विद्या के अलावा और भी महत्वपूर्ण चीजें होनी चाहिए, किनजी ने सिसकते हुए कहा। हवेली लोगों से भरी हुई थी। ब्लड बैटल गैंग और स्टॉर्म हॉल के लोग हाई हेवन पवेलियन से काफी परिचित थे और जल्द ही सभी एक दूसरे को जानने लगेंगे। देवेश छिपकर दोनों लड़कियों के पास खड़ा हो गया, लेकिन वे बातें करते हुए चुप रहे। अपने दो प्रेमियों को इतनी गर्मजोशी से बहन के स्वर में बात करते हुए सुनकर उसका दिल गर्मजोशी से भर गया। साला, सुमु ने पुकारा। उसके चलने के तरीके से यह स्पष्ट था कि मैरियट ड्रग मिल्क लेने के बाद उसकी चोटें अब कोई समस्या नहीं थीं। मुझे लगता है कि सीनियर सिस्टर का आपके साथ रिश्ता कुछ असामान्य लग रहा है। देवेश ने उस पर तिरछा तिरछा व्यंग्य करते हुए कहा, बच्चों को बड़ों की बात नहीं पूछनी चाहिए। सुम्यू मदद नहीं कर सकी, लेकिन तिरस्कारपूर्वक थूक दिया, तुम मुझसे ज्यादा बड़े नहीं हो। देवेश ने उसके जवाब को नजरअंदाज कर दिया और सीधे चेहरे से कहा, जिस व्यक्ति ने तुम्हें घायल किया था वह पहले ही मर चुका है और भविष्य में तुम्हें इस तरह की घटना का सामना करना पड़ेगा। यदि आप इसे सहन नहीं कर सकते तो समर्पण करना आसान होगा। क्या तुम समझ रहे हो? सुम्यू ने सूंघते हुए कहा, मुझे पता है। अपना सिर फिर से हिलाते हुए, दुर्भाग्य से मैंने खेती करने और व्यक्तिगत रूप से बदला लेने की कोशिश की। अब तो ऐसा लगता है कि कोई चांस नहीं है।
वे दोनों बहुत मजबूत नहीं लग रहे थे। क्या विरासत स्वर्ग की गुफा में आपके लिए कोई अवसर थे? देवेश ने होठों पर मुस्कान लेकर उसकी ओर देखा। उन्हें और सुयान को विरासत स्वर्ग की गुफा में अंतिम विरासत प्राप्त हुई। हु सिस्टर्स को twin Cui shared spirit divine art और यहाँ तक कि लैंड चू डाई को भी कुछ मिला। हाल के वर्षों में उनकी खेती बहुत तेज नहीं रही है, इसलिए सुम्यू को शायद वहां कोई अवसर नहीं मिला। सुम्यू थोड़ा हंसा, अपना सिर खुजलाया और सिर हिलाया, मुझे कुछ मिला है और मैंने पहले ही बड़ी बहन को इसके बारे में बता दिया है। देवेश ने बिना कुछ पूछे हल्के से सिर हिलाया, कड़ी मेहनत करो, अपना अवसर बर्बाद मत करो। विरासत में मिली स्वर्ग की गुफा में अवसर सामान्य नहीं है। आपका क्या मतलब है? सुमु ने कहा, समझ में नहीं आ रहा। कुछ नहीं, इसके बारे में भूल जाओ। देवेश ने सिर हिलाया और कुछ नहीं बताया। देवेश को कुछ बेहोशी महसूस हुई। ऐसा प्रतीत होता है कि विरासत स्वर्ग की गुफा की चीजें इस दुनिया के स्तर को पार कर गई हैं। चाहे वह सुयान की जॉयस यूनिफिकेशन आर्ट हो या हु सिस्टर्स की twin Cui shared spirit divine art, इस दुनिया का कोई भी साधक उन्हें नहीं बना सका। इस दौरान देवेश ने कई अप्रत्याशित, आंखें खोल देने वाली चीजें भी देखी, जिससे देवेश को असाधारण जानकारी मिली। क्यूई मेंग ने हाई हेवन पवेलियन के लोगों के लिए हवेली में रहने की व्यवस्था की। आप क्यूई मेंग ने देवेश को प्यार और नफरत के संकेत से देखा, फिर अचानक मुस्कुराया, लेकिन सच कहूं तो जब जियांगचू और नान शेंग आपके द्वारा मारे गए तो मुझे बहुत तरोताजा महसूस हुआ। वे दोनों व्यक्ति वास्तव में भयावह और घृणित थे और वे दो महान परिवारों के उत्तराधिकारी थे। देवेश ने कहा, वे जिस तरह के लोग थे, अगर इस बार मैं उन्हें नहीं मारता तो भी उन्हें कोई और मार देता। ओह, मैंने तो यही कहा, लेकिन समस्या यह है कि दोनों परिवार समझौता नहीं करेंगे। यांग परिवार विरासत युद्ध दबाव में है क्योंकि इससे पहले कभी भी प्रथम श्रेणी परिवार के उत्तराधिकारी की मृत्यु नहीं हुई है। यह बड़ा या छोटा हो सकता है, लेकिन यह मुझ पर निर्भर करता है। यांग परिवार जितना अहंकारी है, वे आपकी रक्षा नहीं कर पाएंगे। मैं स्वाभाविक रूप से यह जानता हूं। क्यूई मेंग ने गरिमापूर्ण भाव से कहा, अगर मैं उनकी जगह होता तो जब आप नीचे होंगे तो मैं हमला करने के मौके का इंतजार करूंगा। हालांकि क्या कभी ऐसा समय आएगा जब आप नीचे जाएंगे? मेरे लिए बताना मुश्किल है, देवेश ने सिर हिलाया। क्यूई मेंग ने सीधे देवेश की आंखों की गहराई में देखा। उसने धीरे से कहा, ऐसा लगता है जैसे हम भी इसी समस्या से परेशान हैं। देवेश थोड़ा मुस्कुराया, स्मार्ट महिलाएं अच्छी नहीं लगती। फिर क्या तुम्हें बेवकूफ औरतें पसंद हैं? क्यूई मेंग उठ खड़ा हुआ और मुड़ गया। जियो मैन बेवकूफ है और आप उसे पसंद नहीं करते। बेशक मैं उसे पसंद करता हूं। उसकी छाती पर वे दो गांठें बहुत अधिक उदार हैं, आपकी छाती से भी बड़ी, देवेश ने अपनी निगाहें हटाए बिना कहा, जो क्यूई मेंग के बॉसम पर निर्देशित थीं। जैसे ही उसका हाथ उसकी ठुड्डी को छुआ, वह गहरे विचार में बुदबुदाया, अगर मैं अपना सिर उनके बीच रख दूं तो क्या मैं दम घुटने से मर जाऊंगा? क्यूई मेंग का चेहरा उदास हो गया और उसने जल्दी से अपनी बाहों को मोड़कर उसकी छाती को अवरुद्ध कर दिया और डांटते हुए कहा, पहले से रोको। हालांकि देवेश ने कोई जवाब नहीं दिया। जैसे ही उन्होंने विषय बदला, उनकी अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। इस बार मुझे उम्मीद नहीं थी कि इमोर्टल असेंशन बाउंड्री पर मेरी पदोन्नति से इतना हंगामा होगा। तुम बहुत लापरवाह थे।
क्यूई मेंग के चेहरे पर कड़वी मुस्कान थी। इस बात को लेकर वह और देवेश काफी परेशान थे। आठ महान परिवार और दुष्ट कृषक आग और पानी की तरह थे। देवेश की शक्ति ने स्वाभाविक रूप से उन्हें ईर्ष्यालु और भयभीत बना दिया। आठ महान परिवारों के लोग जो राक्षसी गुप्त कलाओं की खेती करते दिखे थे, उन्हें या तो सीधे नष्ट कर दिया गया या छोड़ दिया गया। इस बार लिंग ताई जू की बदौलत देवेश अभी भी जीवित था। मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, देवेश ने सिर हिलाया। दुनिया में कोई अभेद्य दीवार नहीं है। इतने लंबे समय तक अपनी शक्ति को छुपाने में सक्षम होने से देवेश पहले से ही बहुत संतुष्ट था। उस समय की स्थिति के अनुसार भले ही मैंने शैतान परिवर्तन का उपयोग नहीं किया हो, जब मैंने अमर उद्गम सीमा को बढ़ावा दिया तो अनल्डिंग गोल्डन स्केलेटन में ऊर्जा अनियंत्रित रूप से बाहर निकल जाएगी और उन आठ लोगों को पता चल जाएगा।